Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. तो जैसा कि आप लोगों को हमने पहले इन्फॉर्म किया था कि कल हम लोगों ने क्या देखा था कि जियोमॉर्फोलॉजी के बारे में देखा था, जियोमॉर्फोलॉजी के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में देखा था, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। क्योंकि वो जो लेक्चर था वो आपका ऑडियो टाइप का लेक्चर था, जिसमें मैक्सिमम जो आपका ऑडियो में था वो इसलिए बनाया गया था ताकि जो है आप कहीं जा रहे हो, रास्ते में जा रहे हो, कहीं भी हो, जहाँ पे आप क्या करें वीडियो ना देख पाएँ तो आप ईयरफोन कान में लगा के उसको सुन सकते हैं। तो वो एक तरह से पॉडकास्ट या ऑडियो लेक्चर था। फिलहाल आप लोगों का जो रिव्यू आया, जो सजेशंस आए कि वीडियो में ही चीज़ों को रखा जाए, तो इसीलिए हम लोगों ने climatology का जो ये वीडियो लाया है, ये पूरा एक ही वीडियो में पूरी climatology आपकी समराइज है। और इस पूरे वीडियो को आप लास्ट तक देख लीजिएगा, आपका पूरा रिवीजन हो जाएगा। UGC NET हो या असिस्टेंट प्रोफेसर हो, किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे जो फैक्ट हैं वो इम्पोर्टेंट रहेंगे। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपके सामने दिख रहा होगा कि ये पॉइंटर के नाम से मेंशन करा गया है। और इसके अलावा यदि आप चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलिएगा। और GS by Diwakar करके जो हमारा एप्लीकेशन है उसको भी डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे आपका कंप्लीट टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। चाहे आप राजस्थान के असिस्टेंट प्रोफेसर के बारे में सोच रहे हो या यूपी में असिस्टेंट प्रोफेसर क्रेट एग्जाम का, ठीक है, हर एक एग्जाम का वहाँ पे टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहला जो पॉइंटर है ये आपका मेंशन करा गया है कि वायुमंडल में, वायुमंडल क्या है, तो वायुमंडल जो है ये गैसों का असमांगी मिश्रण है, यानी कि जो गैस यहाँ पे समान रूप से बराबर है नहीं। लगभग 32 किलोमीटर पर जो द्रव्यमान है वायुमंडल का, वो 99% द्रव्यमान जो है कहाँ तक पाया जाता है, 32 किलोमीटर के पास तक पाया जाता है। इसके अलावा यदि हम लोग बात करें वायु का, तो 25 किलोमीटर पर 97% वायु का संकेंद्रण भी पाया जाता है। कितना है, 97% वायु का संकेंद्रण भी पाया जाता है। ठीक है, आगे देखिए जो आपका वायुमंडल है इसका निर्माण कैसे हुआ है, तो वायुमंडल का निर्माण जो है ये आपका गैस और जलवाष्प, धूल कण के, इसके अलावा एरोसॉल है इसमें, ये इसके मूलभूत तत्व हैं। तो ध्यान रखिए गैस, जलवाष्प, धूल कण, ये जो है आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि वायुमंडल के मूलभूत तत्व कौन से हैं, तो आपको इसमें मेंशन कर देना है कि ये मूलभूत तत्व हैं, जिसमें जलवाष्प और कार्बन डाइऑक्साइड आपका 90 किलोमीटर तक पाया जाता है। ऑक्सीजन की मात्रा लगभग 120 किलोमीटर के आसपास नगण्य हो जाती है। और इसमें देखिए पॉइंट में आपका और मेंशन है कि क्योटो प्रोटोकॉल जो है कब आया, 1997 में। ये किसके कंट्रोल के लिए आया था, ग्रीन हाउस गैसेस के लिए कंट्रोल करने के लिए आया था, जिसमें ग्रीन हाउस गैसेस में स्पेशली जो है ये आपका CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड पर फोकस करने की बात इसमें कही गई थी। ठीक है, इसके बाद आता है उन्नीस सौ सत्तासी का मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ओजोन परत क्षरण से संबंधित है और 2016 में आता है किगाली समझौता, ठीक है, ये भी आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का ही एक दूसरा समझौता है। और इसमें क्या बात करी गई, ओजोन परत क्षरण से संबंधित जो सघनता है ये सर्वाधिक सघनता 15 से लेकर 35 किलोमीटर पर सबसे अधिक पाई जाती है, तो ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए कि पर्यावरण वाले चैप्टर के लिए, यानी पर्यावरण वाला जो यूनिट है उसके लिए इस तरह के सम्मेलन आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इसके साथ साथ फर्स्ट पेपर में जो इन्वायरमेंट वाला सेक्शन है और Geography में, तो यहाँ से मिला के Geography और फर्स्ट पेपर के लगभग पंद्रह सवाल आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें से पांच सवाल आपका केवल पर्यावरण के सम्मेलन और अधिनियम से संबंधित रहेगा। इस पे जल्दी वीडियो आपको मिल जाएगा पर्यावरण सम्मेलन और अधिनियम का, जहाँ से पांच प्रश्न आपका कम से कम फर्स्ट पेपर और Geography दोनों मिला के श्योर हो जाएगा। आगे देखिए वायुमंडल के जो तत्व हैं उसमें आपका जलवाष्प जो है ये वायुमंडल में जीरो से लेकर चार परसेंट के आसपास पाई जाती है, जो हवा के आयतन का लगभग फोर परसेंट कम होती है, यानी कि चार प्रतिशत गुना ये कम पाई जाती है। गर्म और आर्द्र ये होती है और एक परसेंट जो है ये ठंडे रेगिस्तानी भागों में पाई जाती है, ठीक है। तो हवा के आयतन का चार फीसदी के आसपास ये पाई जाती है जलवाष्प जो है, ठीक है। वायुमंडल का उद्भव जो है कब हुआ था, ये कैम्ब्रियन टाइम पीरियड में हुआ। और यहाँ पे देखिए वायुमंडल में जीरो से लेकर चार परसेंट तक जलवाष्प पाई जाती है, जो विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर क्या करती है जलवाष्प, जैसे आप इक्वेटर से पोल की तरफ जाएंगे इसकी मात्रा क्या होती है, घटती जाएगी। पाँच किलोमीटर पर जो है नब्बे प्रतिशत भाग पाया जाता है इसका, ठीक है। ये आपका क्लियर हो गया। पाँच किलोमीटर पे क्या होगा, नाइन्टी परसेंट पाया जाएगा। नेक्स्ट आ जाइए यहाँ पे, चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं यहाँ पे। कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसके बारे में जान लीजिए कि सौर विकिरण के लिए ये पारदर्शी होती है और पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी। आप समझ लीजिए सौर विकिरण का मतलब क्या हो गया, ये आपका अर्थ है, ये आपका सन है, यहाँ से जो सोलर एनर्जी आएगी इसे हम लोग सोलर एनर्जी कहेंगे या सोलर रेडिएशन कहेंगे, सौर विकिरण कहेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए दिन में जो आपका धरातल है ये जो है यहाँ से सोलर रेडिएशन प्राप्त करता है। अब ये क्या करेगा, जब रेडिएशन ये प्राप्त करेगा इसको वापस जो है छोड़ेगा भी, तो जो वापस छोड़ता है इसे हम लोग पार्थिव विकिरण कहते हैं। पार्थिव का मतलब किससे हो गया, अर्थ से हो गया, ठीक है, अर्थ का रेडिएशन आप कह सकते हैं। क्लियर हो गया। चलिए गैसों के बारे में जान लेते हैं। वायुमंडल में गैसों की यदि मात्रा को हम लोग शत प्रतिशत माने, सौ परसेंट मान लें, तो इसमें जो आपका गैस में है तो गैस में दो तरह की गैसें आपकी होती हैं, अस्थायी गैसें। तो अस्थायी में आपका नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, आर्गन है, नियान है, हीलियम है और हाइड्रोजन है, ठीक है। यानी नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, आर्गन विशेष रूप से इसमें है।
और अस्थायी गैसों की हम लोग बात करें तो इसमें आपका जो वेरिएबल गैसेस और नोबल गैसेस या परमानेंट गैसेस और वेरिएबल गैसेस दो हो गई। तो जो परमानेंट में आपका नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, आर्गन ये इंपॉर्टेंट वाले में है। अस्थायी यानी वेरिएबल गैसें में कार्बन डाइऑक्साइड है, सी एच फोर यानी मीथेन हो गया, एन टू यानी नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, ओ थ्री यानी कि ओजोन का देखिए ये फार्मूला है। इसके अलावा जलवाष्प, ये सभी क्या है, ये वेरिएबल्स में आते हैं। और जो आपका धूम कोहरा आता है, ये आपका स्मॉग जो है इसमें एरोसाल और सल्फर डाइऑक्साइड का पार्टिकल इन्वॉल्व होता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे कि जो गैसों की मात्रा है उसके बारे में, तो नाइट्रोजन की जो मात्रा 78.8 समथिंग है, ठीक है। ऑक्सीजन की जो मात्रा है 20.95 के आसपास है और आर्गन जो ये 0.93 है, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसकी मात्रा कितनी है, तो कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है ये आपका कितना है, 0.036 है, ठीक है। और जो जलवाष्प है ये आपका 0.025 है। नियान की मात्रा जो है 0.002 है। हीलियम की मात्रा 005 है, ट्रिपल जीरो, ठीक है, पॉइंट के बाद। और हाइड्रोजन जो है ये आपका 405 है, ठीक है। तो <clears throat> ओजोन का भी लगभग यही पार्ट है, ये वाले के आसपास होता है, ठीक है। और जो धूल का कण आपका हो जाएगा, धूल का कण ये आपका उसकी जो मात्रा है ये पॉइंट सिक्स के आसपास होती है, point zero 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 six के आसपास, ठीक है। यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। तो यहाँ से प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे, जो परिवर्तनशील गैसें हैं, जो अस्थायी गैसें हैं, उससे पूछा जाता है। वायुमंडल की संरचना की बात करें तो तापमान के लंबवत वितरण के आधार पे हम लोग वायुमंडल की संरचना को पांच प्रकारों में या पांच परतों में डिवाइड करते हैं। जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगा या ऊंचाई के साथ जो तापमान में परिवर्तन होता है उसी के आधार पे हम लोग पांच परतों में इसको डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमने कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी ऐड कर रखी है, तो उसको आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा, अभी मैं उसको दिखाऊंगा। यहाँ पे क्या है कि इम्पोर्टेंट जो climatology के सिद्धांत हैं वो भी हमने इसमें ऐड किया है, तो वो लास्ट में चल के आपको बताएंगे ताकि आपका पूरा क्लियर हो जाए। वहाँ से आपका हर बार प्रश्न पूछा जाता है। अब देखिए परतों से एक प्रश्न आपका रहेगा। क्षोभ मंडल की बात करें तो क्षोभ मंडल में देखिए आपका ये सबसे निचली पर्वत है, इसको परिवर्तन मंडल भी कहते हैं। ध्रुवों पर ये आठ किलोमीटर, इक्वेटर पर सोलह से अठारह किलोमीटर होती है। और ये देखिए यही पिछले जो बैक ईयर में आपका पूछा गया था, I think ये दिसंबर 2022 और जून 2023 में एक प्रश्न यहाँ से पूछा गया है। उसमें यही पूछा था कि क्षोभ मंडल की जो ऊंचाई है वो कितनी होती है लगभग, तो ये आठ से लेके अट्ठारह या कहीं कहीं मिलेगा आपका नौ से लेके सोलह है, तो ये कंफ्यूज आपको नहीं होना है, ठीक है।
और यहाँ पे देखिए सभी मौसमी जो गतिविधियाँ वो आपका कहाँ पे होती है, इसी में होती हैं। एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड जाने पर क्या होता है, कम हो जाता है, जिसे हम लोग सामान्य ताप ह्रास दर कहते हैं। ठीक है, नॉर्मल लैप्स रेट के नाम से जाना जाता है। और इसकी जो ऊपरी पार्ट होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, क्षोभ सीमा कहते हैं। और ये आपका एक से लेकर डेढ़ किलोमीटर मोटी होती है, जो ट्रोपोपाज के नाम से जानी जाती है। और जो ह्रास दर में अचानक परिवर्तन आता है ये चौदह किलोमीटर की ऊंचाई के आसपास आता है, जिसे हम लोग क्षोभ सीमा कहते हैं। इसके बाद जो है ट्रोपोपॉज स्टार्ट होता है। ट्रोपोपॉज जो है ये जो ट्रोपोस्फीयर और स्ट्रेटोस्फीयर इनके बीच का ये सीमा होती है, तो ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये इंग्लिश में भी ध्यान रखिए, क्षोभ मंडल को इंग्लिश में भी ट्रोपोस्फीयर, ठीक है, इसको याद रखना है। कारण क्या है कि मैच कराने के लिए दे देता है, हिंदी में भी वही लिख देता है, अंग्रेजी में भी वही लिख देता है। तो कई बार ऐसा होता है कि आप कंफ्यूज कर जाते हैं कि हिंदी वाला सही है कि अंग्रेजी वाला। आप चूंकि उसमें आप ढूंढने लगेंगे कि यार ये तो क्षोभ मंडल नहीं दिया है, ठीक। अब देखिए दूसरा आपका समताप मंडल, इसको क्या कहते हैं, स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है, स्ट्रेटोस्फीयर। तो ये आपका देखिए पचास किलोमीटर की ऊंचाई पे होता है। और इसके बारे में जो बात करी गई थी क्रिसफील्ड महोदय ने करी थी, और क्रिसफील्ड महोदय ने इसे 25 किलोमीटर से स्टार्ट होते हुए माना था, ठीक है। वैसे ही आपका जो क्षोभ सीमा से लेके पृथ्वी की सतह से 50 किलोमीटर तक इसका विस्तार पाया जाता है। पहली बार जो जानकारी इसके बारे में दी थी उन्नीस सौ दो में टीजरेंस ने, टीजरेंस डी बोर्ट इनका नाम है, ठीक है, इन्होंने पहली बार दी थी। और तापमान यहाँ पे क्या होता है, तापमान जो है एक हद तक जो है स्थिर होता है। हालांकि जो आपका समताप मंडल है यह दूसरी परत होती है। जैसे आप नीचे से आएंगे तो पहली क्षोभ मंडल हो गई, दूसरा आपका समताप मंडल हो गया। यहाँ पे जो होगा क्या होगा, ये ट्रोपोपाज होगा, यानी क्षोभ सीमा होगी, ठीक है। जो तापमान की हम लोग बात कर रहे हैं तो तापमान इसमें क्या होता है, स्थिर रहता है लगभग, और लेकिन जो ऋणात्मक या नकारात्मक ह्रास दर इसमें बढ़ जाता है। कब, 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर जब आप पहुंचेंगे तो वहाँ पे जो टेम्परेचर होता है वो जीरो, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। और इसकी ऊपरी सीमा को हम लोग समताप सीमा या स्ट्रेटोपॉज कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। और इसी में ही आपका ओजोन परत जो पाई जाती है 15 से लेकर 35 किलोमीटर सर्वाधिक सघनता यहाँ पे पाई जाती है, वो आपका इसी में होता है। यदि हम लोग स्ट्रेटोस्फीयर में जो बादल पाए जाते हैं उसकी बात करें तो इसमें जो है कभी-कभी निचले जो बाद निचले लेयर में क्या होता है कि आपका जो पक्षाभ बादल है वो भी आपका पाए जाते हैं। ध्यान रखिएगा कौन सा पक्षाभ बादल भी पाए जाते हैं, यानी कि आपका साइरस क्लाउड दिखाई देते हैं। इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, मदर ऑफ पर क्लाउड या नेक्रियास या मुक्ताब बादल के रूप में भी इसे हम लोग जानते हैं, ठीक है। और जो आपका ओजोन लेयर है इसके बारे में आप जानते ही हैं कि आपका अल्ट्रावायलेट रेज को क्या करती है, अब्सॉर्ब करती है। अब आ जाते हैं तीसरे नंबर पे, ठीक है। इसको रिमूव कर देते हैं पूरा जो लिखा गया है। चलिए नेक्स्ट आते हैं मध्यमंडल के बारे में, मेजोस्फीयर। अब देखिए जब आप वीडियो देखिएगा तो हो सकता है कि आपको वीडियो थोड़ा स्लो लगे, तो आप क्या करिएगा ऊपर जाके वहाँ बढ़ा लीजिएगा, यूट्यूब में ये फीचर है, ठीक है। आप जितना तेज चाहेंगे उसको उतना स्पीड में कर सकते हैं, तो आप इसके लिए यहाँ टेंशन ना लीजिएगा कि थोड़ा सा स्लो है लेक्चर, ठीक है। मीजोस्फीयर यानी मध्यमंडल की बात करें तो इसकी जो हाइट होती है लगभग 50 से 80 किलोमीटर के आसपास पाई जाती है और ये समताप मंडल के ऊपर पाई जाने वाली तीसरी, यानी नीचे से यदि बात, बात करें धरातल से तीसरी है और समताप मंडल के ऊपर है। और समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच जो ये आपकी सीमा पाई जाती है इसे हम लोग क्या बोल रहे थे, स्ट्रेटोपॉज बोल रहे थे, ठीक है। स्ट्रेटोपॉज के ऊपर जो आपका मीजोस्फीयर या मध्यमंडल पाया जाता है 50 से 80 किलोमीटर ऊंचाई के साथ इसमें क्या होता है, तापमान में कमी होती है। तापमान में जो है जैसे जैसे आप ऊंचाई में वृद्धि के साथ जो है यहाँ पे क्या होता है, तापमान कम हो जाने लगता है और 80 किलोमीटर पे लगभग जो तापमान है माइनस नाइन्टी के आसपास चला जाता है। यदि इसमें जो बादल आपके पाए जाते हैं उसकी हम लोग बात करें तो इसमें आपका नाक्टोलूसेंट क्लाउड पाया जाता है। कौन सा क्लाउड है, नाक्टोलूसेंट क्लाउड पाया जाता है। देखिए यहाँ से आपका पूछा जा सकता है कि ये किस मंडल में पाए जाएंगे। इसे ही हम लोग जो है ध्रुवीय क्या बोलते हैं, ध्रुवीय मध्यमंडलीय बादल भी कहते हैं, ठीक है। ध्रुवीय मध्यमंडलीय बादलों के नाम से भी इसे हम लोग जानते हैं। और यहाँ पे देखिए इसी में जो मध्यमंडल है ये 60 से 70 किलोमीटर पर वायु की एक परत पाई जाती है। और मध्यमंडल की जो ऊपरी सीमा है इसे हम लोग मध्य सीमा या मीजोपाज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अधिकांश जो उल्का पिंड है वो इसी परत में जलकर नष्ट हो जाते हैं। क्या है ये उल्का पिंड जो है आपका कहाँ पे नष्ट हो जाता है, इसी में जल के नष्ट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है आपका थर्मोस्फीयर। थर्मोस्फीयर जो है आपका 80 से लेके 400 किलोमीटर के हाइट तक पाया जाता है। ऊंचाई के साथ इसमें तापमान जो है बढ़ने लगता है। जबकि मीजोस्फीयर में आपने क्या देखा, ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती है और यही थर्मोस्फीयर में तापमान में बढ़ोतरी आ जाती है, ठीक है। और थर्मोस्फीयर को हम लोग आगे चल के क्या बोलते हैं कि इसके दो पार्ट में, एक आयतन मंडल और एक आयन मंडल में डिवाइड करते हैं, आयतन और आयन मंडल, ठीक है।
आयन मंडल या आयनोस्फीयर जिसे कहा जाता है, तो आयन मंडल पहले यहाँ पे फिगर देख लीजिए। सबसे नीचे क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, फिर आपका मध्य मंडल, फिर ताप मंडल। अब ताप मंडल को दो पार्ट में डिवाइड करा गया जो हमने पहले बताया आपसे। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इसकी हाइट के बारे में, ठीक है, स्ट्रेटोपॉज, ट्रोपोपॉज, ये सारा कुछ है। 50 से लेके 80 तक जो है क्या होगा, मध्य मंडल होगा। उसके ऊपर जो आपका टोटल यदि बादलों की हम लोग बात करें, ठीक है, वायु जहाँ तक पाया जाएगा तो वहाँ तक बादल होंगे, तो लगभग 660 किलोमीटर के आसपास जो है आपका वायुमंडल का घेरा जो है देखने को मिलता है, वायुमंडल में गैसों का घेरा, ठीक है। अब देखिए आगे जो बात करें हम लोग आयन मंडल की, तो आयन मंडल ये आपका 80 से लेके 400 किलोमीटर के लगभग पाया जाता है, ठीक। तो यहाँ पे जो मेंशन किया गया 640 किलोमीटर, ये भी आपका ये एनसीईआरटी से मेंशन करा गया है, ठीक है, 80 से लेकर 640 किलोमीटर। अब इसमें दो पार्ट जो डिवाइड करते हैं हम लोग अलग अलग रूपों में देखते हैं उसको, तो इसमें कई लेयर होते हैं आयन मंडल में। ई लेयर है, तो ई लेयर को हम लोग क्या बोलते हैं, केनली हेविसाइड लेयर। जबकि मध्य मंडल में आपने क्या क्या देखा था, वहाँ पे डी लेयर के बारे में बात करी गई थी, जो रेडियो वेव्स के बारे में बात कर रहा था कि रेडियो तरंगों का जो परावर्तन होता है वो आपका एक हद तक जो है वहाँ से होता है। केनी केनली हेविसाइड लेयर ये पूछा जाता है कहाँ पे है, ये आयन मंडल में 90 से लेके 130 किलोमीटर की हाइट पे पाई जाती है। ये आपका रेडियो वेव्स को क्या करती है, 300 से लेके 400 मीटर लंबी जो तरंगे हैं उसको भेजती है वापस। ध्यान रखिएगा, रेडियो वेव्स का जो परावर्तन है, जो डी लेयर आपका मीजोस्फीयर में दिख रहा था, तो जो छोटी लेंथ वाली तरंगे होती हैं उसको वहाँ से डाइवर्ट कर देता है। जो बड़ी लेंथ वाली होती हैं वो आपका ई लेयर से हो जाती हैं। एफ लेयर की हम लोग बात करें तो एफ लेयर में जो आपका है ये, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, अपलीटन लेयर कहते हैं, ठीक है। डी लेयर जो है ये आपका 80 से लेके 90 किलोमीटर के आसपास है। तो डी लेयर की हम लोग जो बात कर रहे थे, जो न्यून आवृत्ति वाली रेडियो तरंगे हैं वो यहाँ पे परावर्तन हो जाती हैं उसका। ये निम्न आवृत्ति वाली रेडियो तरंगों के सिग्नल्स को क्या करता है, वापस भेज देता है। लेकिन मध्यम और उच्च आवृत्ति वाली जो रेडियो तरंगे की सिग्नल है उसको क्या करता है, ये सोख लेता है। क्या करता है, सोख लेता है। तो ध्यान रखिएगा डी लेयर में ये चीज़ें होती हैं। और जो डी लेयर है ध्यान रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ यहाँ पे। यहाँ पे कह रहा है कि जो डी लेयर है ये आपका जैसे ही सूर्यास्त होगा, ठीक है, वो क्या होगी, समाप्त हो जाएगी।
किसके साथ? सूर्यास्त के साथ जो है ये समाप्त हो जाती है डी लेयर। और क्योंकि ये जो है सौर विकिरण से संबंधित होती है। और जो ई लेयर है, ई लेयर की हम लोग बात कर रहे थे, इसे कैनली हेविसाइड लेयर कहा जाता है। तो निन्यानवे से लेकर लगभग 130 के आसपास होती है, या 90 से 130 मान सकते हैं। तो देखिए अलग अलग किताबों में अलग अलग पाया जाता है, इसीलिए जो एग्जाम में पूछा जाता प्रश्न है उसमें जो ये ए ई लेयर, डी लेयर, इसकी हाइट नहीं जल्दी पूछी जाती है। तो जो सबीन सर की किताब में आप देखेंगे वो भी आपका इस तरह से मिलेगा पूरा। ठीक, तो यहाँ पे बोल रहा है कि जो ई लेयर जो है कैनली हेविसाइड लेयर होती है, यह जो है मध्यम और उच्च आवृत्ति वाली जो रेडियो तरंगे है उसको क्या करती है, परावर्तित करके पृथ्वी की ओर क्या करती है, वापस भेज देती है। 300 से लेकर 400 मीटर जो लेंथ वाली लेयर होती है। ठीक है, और इस परत का जो निर्माण होता है ये सौर विकिरण पराबैंगनी फोटान का जो नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के अणुओं के साथ अपक्रिया करने के साथ होता है, तो इसलिए इसका भी जो है सूर्यास्त के साथ ये भी जो है खत्म हो जाएगी। ठीक है, सूर्यास्त के साथ जो है ये अवसान हो जाता है इनका, यानी समाप्त हो जाती है ये। अब ई को ही हम लोग ई वन ई टू दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, अब यहाँ से एफ के बारे में जान लीजिए, जो एफ लेयर है इसे एप्लिटन लेयर कहते हैं, और ये लगभग जो है आपका दो लेयर के रूप में एफ वन एफ टू के रूप में जानी जाती है, 160 से लेके 240 और 240 से लेके 320 किलोमीटर के रेंज में इसका एक मानक मान्य है। ये जो क्या करती है, मध्य और उच्च यानी कि रेडियो प्रसारण की लघु तरंगों को रोककर पृथ्वी पर ये वापस भेजती हैं। तो जो मध्यम तरंगे हैं उसको ये क्या करती है कि पृथ्वी की ओर वापस भेजती है। और अरोरा बोरियालिस या अरोरा ऑस्ट्रालिस जो है आपका इसी मंडल में देखने को मिलता है। एक और जो लेयर है जी लेयर की बात अगर हम लोग करें तो जी लेयर ये लगभग 400 से लेके 640 किलोमीटर संभवतः स्थिति इसकी होती है। ये जो है दिन और रात दोनों में दिखता है और इसका पता लगाना संभव भी नहीं होता है। ठीक, बहिर्मंडल की हम लोग बात करें, 640 ऊपर से जो आपका मंडल है, आयन मंडल और आयतन मंडल उसी में पार्ट में आ गया। बहिर्मंडल 640 से लेकर 1000 के आसपास है, जिसमें ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और हीलियम ये मैक्सिमम पाए जाते हैं। विरल वायुमंडल के रूप में इसे जाना जाता है। वान एलन रेडिएशन बेल्ट जो है ये 4000 से लेकर दो बीस हजार किलोमीटर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की लेयर होती है। इसे वाल वान एलन रेडिएशन बेल्ट के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अब देखिए वायुमंडल का रासायनिक आधार पर जो संगठन है उसको देख लीजिए।
होमोस्फीयर और हेट्रोस्फीयर दो तरह से, ठीक है। होमो यानी कि सममंडल और हेट्रो यानी विषम मंडल की नाम से जानते हैं। होमो जो है यहाँ पे दिया है कि मीन सी लेवल से, एमएसएल का मतलब क्या हो गया, मीन सी लेवल, जो समुद्र तल से आपका 80 किलोमीटर के आसपास है, इसमें वायुमंडलीय गैसों का जो अनुपात होता है क्या होता है, समान होता है। तो इसे यदि हम लोग बात करें कि सममंडल को ही तापमान के आधार पर तीन पार्ट में, क्षोभ मंडल, समताप मंडल और मध्य मंडल तीन में डिवाइड करा गया है। क्योंकि आप लेयर देखिए 80 किलोमीटर तक ये पाया जाएगा, तो जो क्षोभ मंडल ये आपका 18 तक हो गया, ये आपका 50 तक हो गया, ये आपका 80 तक हो गया, ठीक। तो यहाँ से आपका तीनों लेयर जो आपके हैं ये कौन से मंडल में आएंगी, ये होमोस्फीयर या सममंडल में आती हैं। विषम मंडल अस्सी से लेके लगभग दस हज़ार किलोमीटर के आसपास होता है। अब देखिए विषम मंडल में चार लेयर होती हैं, जिसमें आपका नाइट्रोजन लेयर है, ऑक्सीजन, ही, हीलियम और हाइड्रोजन लेयर। तो नाइट्रोजन लेयर जो है ये आपका विषम मंडल में सबसे निचली लेयर होती है, जो 80 से लेके 200 किलोमीटर में ये नाइट्रोजन गैसों का आवरण होता है। ऑक्सीजन का 200 से लेके 1100 और हीलियम का 1100 से 3500, हाइड्रोजन का 3500 से लेके 10000 या उससे अधिक ऊंचाई पर ये देखने को मिलती है, ठीक। तो यहाँ तक आई थिंक क्लियर हो गया होगा। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पे जान लीजिए कि सूर्यातप और तापमान के बारे में। तो जो लघु तरंग है, ठीक है, इसकी लंबाई कितनी होती है, ये वन इस टू एक अनुपाते दो सौ पचास से लेके एक अनुपाते यानी एक बटे सड़सठ सौ मिलीमीटर के आसपास होती है। और यदि हम लोग त्रिवार्था की बात करें तो लघु तरंगों की जो गति है त्रिवार्था ने अठारह हज़ार छः एक लाख छियासी हज़ार, ठीक है, मील की स्पीड से ये माना कि यानी कि ये लगभग चलती हैं जो मील प्रति सेकंड या फिर आपका ये किलोमीटर प्रति सेकंड में मेंशन करा गया है। तो सौर ऊर्जा का एक बटा दो अरबवां भाग जो है ये सौर स्थिरांक जिसे हम लोग कहते हैं, ये point zero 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 five percent होता है जो पृथ्वी को प्राप्त होता है। तो यानी कि सौर ऊर्जा का कितना परसेंट भाग पृथ्वी को प्राप्त होता है, इतना परसेंट भाग होता है जो, ठीक है, एक बटा दो अरबवां होता है। तो पृथ्वी को जो प्राप्त होता है, यदि आप इस तरह से निकालना चाहें तो one point eight into ten to raise power fourteen जो है ये किलो वाट के रूप में प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये सूर्यातप की जो मात्रा है उसकी हम लोग बात कर रहे थे कि सूर्यातप यानी तापमान जो है धरातल को कितना, कैसे और कहाँ पे प्राप्त होता है। चलिए सूर्यातप के बारे में जान लीजिए कि सूर्यातप को प्रभावित करने वाले कारक कुछ हैं। तो सौर ऊर्जा की जो मात्रा है ये आपका दो ग्राम कैलोरी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति मिनट ये मात्रा है जो धरातल को प्राप्त होती है। और ये प्रभावित करने वाले कारक में आपका नंबर एक यही है कि सौर ऊर्जा की जो मात्रा है वो क्या होती है, ये भी आपका जो है तापमान या सूर्यातप को प्रभावित करती है। तो सूर्यातप को कंप्लीट इसको जानने से पहले चलिए एक इसमें बता देते हैं, उसके बाद एक और चीज़ आपको बताते हैं हीट ट्रांसफ़र के बारे में। बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है आपसे एग्जाम में, तो उसको भी यहाँ पे आप देख ही लीजिए। ठीक है, इसको डिटेल में यहाँ पे कर देते हैं। पहले आ जाते हैं इसी पे। सौर ऊर्जा की जो मात्रा है ये भी क्या करती है कि प्रभावित करती है किसको, सूर्यातप को। तो सौर कलंक, अब देखिए सौर ऊर्जा की मात्रा घटती बढ़ेगी, कैसे घटती बढ़ेगी, सौर ऊर्जा में सन स्पॉट पाए जाएंगे। तो सन स्पॉट जो पाए जाते हैं तो सन स्पॉट से क्या होता है कि यहाँ पे सूर्यातप को ये प्रभावित करते हैं। सन स्पॉट से जो आपका सोलर रेडिएशन होगा या इसके जहाँ पे स्पॉट नहीं है वहाँ से जो सोलर रेडिएशन होगा, इन दोनों में क्या होती है, भिन्नता पाई जाती है। तो जो सन स्पॉट होता है ग्यारह वर्ष का आवर्ती चक्र होता है, जिसके दौरान सूर्यातप में लगभग एक से दो परसेंट का डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है, दूसरा जो सूर्यातप सौर ऊर्जा की मात्रा को प्रभावित करती है वो आपका पृथ्वी सूर्य की बदलती दूरी। जब आपका जो है ये लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर होता है तब जो है क्या होता है, पेरीहेलियन की स्टेज स्टेज आपको देखने को मिलती है जो जनवरी में है। तो इस समय जो है लगभग सात परसेंट अधिक एनर्जी जो है ये प्राप्त होती है। ठीक है, अपेक्षाकृत किसके, जब एक सौ सैंतालीस किलोमीटर यानी लगभग चौदह दशमलव सात, ये एक सौ सैंतालीस मिलियन है, ठीक है, चौदह दशमलव सात करोड़ किलोमीटर जब इसकी डिस्टेंस हो, ठीक है, और ये आपका जब कम होगी तो क्या होगी, ज़्यादा प्राप्त होगी, और जब दूरी ज़्यादा होगी तो क्या होगी, एनर्जी जो है यहाँ पे कम मिलेगी। तो साठ परसेंट की लगभग कम एनर्जी प्राप्त होती है जब पंद्रह करोड़ के आसपास होता है। तो ये अपेलियन और पेरीहेलियन की स्टेज बन जाती है। ठीक है, तो यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा। अब दिन की अवधि देख लीजिए, चलिए सूर्यातप को क्लियर कर लेते हैं, फिर उसके बाद आते हैं उस पर जो मैं आपसे पहले ही बात कर रहा था। दिन की अवधि कैसे ये प्रभावित करती है सूर्यातप को। अब देखिए जाड़ों में क्या होता है कि दिन छोटा होता है, यदि उत्तरी गोलार्ध की हम लोग बात करें, जाड़ों में आपका क्या होता है, दिन छोटा होगा। तो जब दिन छोटा होगा तो जो सनलाइट है, ठीक है, ये सूर्य धरातल को क्या होगी, कम प्राप्त होगी। जब धरातल को सनलाइट कम प्राप्त होगी तो जब ये रात में क्या करेगा कि पार्थिव विकिरण से ये जो पृथ्वी आपकी जो है क्या होगी, ज़्यादा ठंडी हो जाएगी। यही गर्मी के दिनों की आप बात करेंगे तो जब दिन बड़ा होगा, ये शीत ऋतु की स्थिति हो जाएगी, जब दिन बड़ा होगा तो सूर्य तब ज़्यादा प्राप्त होगा, और जो पार्थिव विकिरण है वो कितना भी रेडिएशन उसका हो जाए लेकिन जो है धरातल क्या होगा, आपका गर्म बना रहेगा।
तो ये स्थिति क्या हो जाएगी, गर्मी की हो जाएगी। तो इससे सूर्यातप प्रभावित हुआ कि नहीं हुआ, कि ठंडी में आपका सूर्यातप कम प्राप्त होता है, गर्मी में ज़्यादा प्राप्त होता है, ठीक है। सूर्य की किरणों का जो कोण है वो भी आपका क्या करता है, सूर्यातप को प्रभावित करता है। सूर्य की किरणों का कोण का मतलब क्या हो गया यहाँ पे कि जैसे सूर्य है आपका, यदि इक्वेटर पे यहाँ से मान लीजिए सन है, ये आपका अर्थ हो गया, तो यहाँ पे इक्वेटर पे क्या होगा, सीधी पड़ती है इसकी किरणें जो है, तो जब सीधी पड़ेंगे तो ये क्या करेगा, यहाँ पे ज़्यादा एनर्जी मिलेगा। यही आप यहाँ पे ध्रुवों की बात करेंगे तो पोल्स पे आपका ये इसकी अपेक्षा कम मिलेगा। तो वही कह रहा है कि जब इसका कोण जो है 90 डिग्री होगा, 180 होगा, 60 होगा, तो कोण के आधार पे जो इसका डिस्ट्रीब्यूशन है टेम्परेचर का वो क्या होगा, अलग अलग हो जाएगा। उसके बाद देखिए वायुमंडल का प्रभाव। अब देखिए यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा समझाते हुए चल रहा हूँ। वायुमंडल के प्रभाव की बात करें तो वायुमंडल के प्रभाव में देखिए परावर्तन भी होगा इसमें, ठीक है। जब जो है सनलाइट पड़ेगी तो क्या होगा, वायुमंडल में देखिए धूल के कण होंगे, ढेर सारी गैसें होंगी, ये भी क्या करेंगी, एब्जॉर्ब करेंगी। कुछ क्या करेगा, जैसे वो रिफ्लेक्ट भी कर देगा सनलाइट को, तो जो रिफ्लेक्ट करता है यानी परावर्तित करता है उसे हम लोग क्या बोलेंगे, एल्बिडो के नाम से जानते हैं। और एल्बिडो जो है, एल्बिडो जिसमें आपका अर्थ का सबसे ज़्यादा होता है पैंतीस परसेंट के आसपास, बादल ट्वेंटी सेवन होता है, सतह जो धरातली सतह है टू परसेंट के आसपास, वायुमंडल में जो आपका एल्बिडो वायुमंडल का वो लगभग छः परसेंट के आसपास होता है, ठीक है। तो वायुमंडल में जो परावर्तन होगा या एल्बिडो होगा, तो किसी वस्तु की सतह पर पहुंचने वाला जो विकिरण ऊर्जा होती है उसका जितना भाग जो वापस वायुमंडल में क्या करता है, परावर्तित कर दिया जाता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एल्बिडो बोलते हैं, ठीक है। और इसे हम लोग जनरली परसेंटेज में व्यक्त करते हैं। जहाँ पे सूर्यातप क्या होगा, लंबवत होगा, 90 डिग्री के आसपास होगा, तो वहाँ पे जो प्रत्यावर्तन क्या होगा वो न्यूनतम होगा। यदि कोण कम हो तो प्रत्यावर्तन क्या है, धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो आपका एल्बिडो होता है वो किसका होता है, बर्फ का होता है। और यहाँ पे जो दिया गया इसमें जो सर्वाधिक है वो आपका अर्थ का है। तो जनरली जो सबसे ज़्यादा एल्बिडो जो आपका बर्फ होता है उसका लगभग सेवेंटी से लेके नाइन्टी के आसपास तक होता है। जो बादल है उसका भी लगभग सेवेंटी के आसपास होता है एल्बिडो, ठीक। काली मिट्टी, काली मिट्टी का जो एल्बिडो होगा ये लगभग आपका आठ से लेके दस के आसपास होगा, ठीक। रेत का जो एल्बिडो है, रेत का ये आपका लगभग ट्वेंटी के आसपास हो जाएगा। घास का जो एल्बिडो है वो लगभग आपका चौदह से लेके ट्वेंटी फाइव थर्टी के आसपास होगा। ये परसेंटेज में है, ध्यान रखिएगा।
ठीक, इसमें क्या है कि देखिए अवशोषण की हम लोग बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर वेपर और ओजोन, ये मिला के क्या करते हैं कि जो आपका वायुमंडल की सनलाइट है उसका लगभग पंद्रह परसेंट जो है ये सोलर एनर्जी को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं, अवशोषित करते हैं। बचती हैं पचासी परसेंट, उसी का डिस्ट्रीब्यूशन ऊपर और नीचे होता जाता है। ठीक है, अभी मैं बात कर रहा था आपसे कि हीट ट्रांसफ़र के बारे में मैं जस्ट आपसे डिस्कस करने वाला था। तो हीट ट्रांसफ़र यहाँ पे इसको और जूम कर देते हैं। हीट ट्रांसफ़र यानी कि क्या हो गया, उष्मा का स्थानांतरण। ठीक है, उष्मा स्थानांतरण की बेसिकली जो है आपकी तीन विधियाँ होती हैं, लेकिन यदि हम लोग बात करें तो टोटल चार विधियाँ होती हैं, जिसमें आपका रेडिएशन नंबर वन है। ये आप पढ़ लीजिएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न हर बार पूछे गए हैं। रेडिएशन होता है, कंडक्शन होता है। रेडिएशन यानी कि इसको विकिरण कहते हैं, कंडक्शन को चालन कहते हैं। ठीक है, जो तीसरा है ये आपका कन्वेक्शन है, कन्वेक्शन यानी कि संवहन है। और चौथा जो इसका टाइप है ये आपका एडवेक्शन है। क्या है, एडवेक्शन यानी कि अभिवहन इसे हम लोग कहते हैं। ठीक, ये आपका क्लियर हुआ। तो विकिरण के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। विकिरण में क्या होता है, उष्मा का स्थानांतरण होने के लिए हीट ट्रांसफर, ये देखिए आपका पीजीटी में और ugc-NET में आपका ये पूछा है, अभिवहन जो विकिरण है या अभिवहन। इसमें देखिए क्या होता है कि विकिरण में जो स्थानांतरण होता है उष्मा का, ये तरंगों के माध्यम से होता है, विद्युत चुंबकीय तरंगे या विकिरण के रूप में होता है। इसमें क्या होता है कि जैसे सूर्य से पृथ्वी पर प्रकाश आ रहा है, ठीक है, तो ये किसके माध्यम से आ रहा है, विकिरण के माध्यम से आ रहा है। इसमें जो है उष्मा स्थानांतरण के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है कि जैसे एक माध्यम से दूसरे माध्यम में उष्मा ट्रांसफर हो। जनरली क्या होता है, उष्मा स्थानांतरण के बीच किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो इसे चार रूपों में स्थानांतरण का मतलब क्या हो गया, उष्मा का एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होना। तो सूर्य से लेके पृथ्वी तक जो ट्रांसफर होता है इसमें क्या कुछ माध्यम है, नहीं है, डायरेक्ट सूर्य से पृथ्वी तक उष्मा क्या होती है, चली आती है। और ये विद्युत चुंबकीय विकिरण के रूप में आपको देखने को मिलती है। और इसमें जो उष्मा स्थानांतरण की दर होती है वो क्या होती है, तेज होती है। जब ये तीर ऊपर रहे तो मतलब आप समझिए पॉजिटिव है। ठीक है, और यही चालन की हम लोग बात करें, कंडक्शन की बात करें, इसका कलर चेंज कर दे रहे हैं। ठीक है, जो चालन है ये आपका ठोस पदार्थों में होता है, इसमें माध्यम की आवश्यकता होती है। क्या होती है, माध्यम की आवश्यकता होती है। जनरली आप जानते होंगे कि जब आप कोई ठंडी मेज है, शीत ऋतु आपका चल रहा है, ठंडी का मौसम, इसमें क्या होता है कि जो आपके पत्थर की मान लीजिए कोई पटिया रखी हुई, इस पर आप बैठेंगे तो ये आपका क्या होगा, ठंडी रहती है आपकी, आप इसकी अपेक्षा क्या होंगे, गर्म होंगे। जैसे ही आप बैठेंगे आपको बहुत ठंडी लगेगी, लेकिन थोड़ी देर बाद क्या होगा कि आपका टेम्परेचर और उसका जहां आप जिस प्लेस पे आप बैठे रहेंगे इसका टेम्परेचर लगभग आपका बराबर हो जाएगा, क्योंकि आपसे हीट का ट्रांसफ़र यहाँ पे हो गया और इससे क्या होगा, ट्रांसफ़र बराबर हो, ये एक तरह से कंडक्शन हो गया, चालन हो गया, इसमें माध्यम की आवश्यकता होती है। ठीक है, जैसे हम लोग क्या करते हैं कि जो लोहे की राड है, एग्जाम्पल समझिएगा, लोहे की राड को एक तरफ गर्म कर दें, दूसरी तरफ अपने आप क्या होती है, गर्म हो जाती है। वायुमंडल के संदर्भ में हम लोग यहाँ पे बात करें climatology में, तो जैसे वायु का जो वायुमंडल क्या होता है, इसमें वायु की लेयर पाई जाती है, परतें पाई जाती हैं। तो जैसे धरातल की हम लोग कल्पना करें तो धरातल के पास जो वायु की लेयर है, नीचे वाली जब लेयर गर्म होगी क्या होगी, इससे सटी हुई दूसरी लेयर रहती है, इससे सटी हुई तीसरी लेयर रहती है। तो नीचे वाली जब लेयर गर्म होगी तो जो इससे सटी हुई ऊपर वाली लेयर होगी वो भी क्या होगी, गर्म होगी, और उससे सटी जो ऊपर वाली होगी वो भी क्या होगी, गर्म होगी। इस तरह से वायुमंडल में भी आपका चालन विधि के द्वारा जो है ये गर्म होता है। ठीक है, इसके बाद देखिए जो नेक्स्ट पॉइंट है आपका है, तीसरा जो प्रकार है ये है संवहन विधि। तो संवहन विधि के द्वारा कैसे जो है उष्मा का ट्रांसफर होता है, तो जनरली जो तरल पदार्थ हैं या द्रव पदार्थ है वहाँ पे आपका उष्मा का ट्रांसफर इस तरह से होता है। और इसमें क्या होता है कि इसमें भी माध्यम की आवश्यकता होती है। ठीक, माध्यम जरूरी है। तापमान में अंतर के कारण क्या होता है, यहाँ पे मध्यस्थ पदार्थों के माध्यम से उष्मा का स्थानांतरण इसमें होता है। और इसमें जो उष्मा की दर है यहाँ पे भी आपका स्लो होगी, संवहन में भी उष्मा का दर क्या होता है, स्लो होता है, यानी कि जो ट्रांसफर की दर होती है। ठीक है, अब यदि हम लोग climatology में बात करें तो आप जानते हैं कि संवहनीय वर्षा जो है ये कहाँ पे प्राप्त होती है, इक्वेटोरियल बेल्ट में, यानी विषुवत रेखीय प्रदेशों में प्राप्त होती है, विषुवतीय प्रदेश में। वहाँ पे क्या होता है कि जैसे आपका मान लीजिए कि यहाँ पे सनलाइट पड़ती है तो यहाँ पे जो वायु है क्या होगी, गर्म होगी। जब वायु गर्म होगी तो क्या होगी, ऊपर उठेगी। ठीक है, जैसे ही वायु यहाँ से ऊपर उठेगी यहाँ पे कैसा प्रेशर, लो प्रेशर हो जाएगा। तो आसपास का जो एरिया यहाँ पे मान लीजिए हाई प्रेशर है, तो लो प्रेशर क्या करेगा, इनको अपनी तरफ आकर्षित करेगा हाई प्रेशर में। तो जो यहाँ पे हवाएं हैं हाई प्रेशर वाली वो लो प्रेशर की ओर आएंगी और ये वाला ये प्लेस छोड़ के ऊपर चली जाएगी और यहाँ पे फिर ये हवा गर्म होगी, फिर ऊपर जाएगी, ये प्रक्रिया चलती रहती है। और जैसे ये ऊपर जाएगी इनका कंडक्शन होगा, कंडेंसेशन होगा, यानी कि संवहन होगा, सॉरी संघनन होगा, संवहन नहीं संघनन, कंडेंसेशन होगा। जब संवहन होगा, संघनन होगा, तो संघनन से ये क्या होगा कि जल की बूंदों में परिवर्तित होगी और बाद में वर्षा करेगी। ठीक है, ये प्रक्रिया पूरी जल चक्र वाली हो जाती है। और ये किसके माध्यम से होती है, संवहन धाराओं के माध्यम से। कहाँ पे होगी, विषुवतीय प्रदेशों में। और सर्वाधिक वर्षा जो होती है ये दोपहर के बाद, यानी कि दो से पाँच बजे के बीच होती है। तो ये प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। संवहन के बारे में आपने क्लियर करा। अब देखिए एडवेक्शनल, एडवेक्शन जो होता है यानी अभिवहनी जो ऊष्मा स्थानांतरण की विधि होती है, इसमें भी आपका क्या होता है, माध्यम की आवश्यकता होती है। क्या होती है, माध्यम इसके लिए भी जरूरी होता है। इसके अलावा जो है ये क्या करता है कि जैसे इसमें स्थानांतरण किस अणुओं में क्षैतिज रूप में होता है, जो स्थानांतरण इसमें होता है, ध्यान रखिए ये इंपॉर्टेंट है, जो स्थानांतरण इसमें होगा वो क्या होगा, क्षैतिज रूप में स्थानांतरण होगा। जैसे वायु की परतें यहाँ पे, ये हाई प्रेशर ये लो प्रेशर, तो यहाँ पे जो आपका ऊष्मा स्थानांतरण होगा वो क्या होगा, क्षैतिज रूप से इसमें गति करने लगते हैं जो अणु है। तो इससे हम लोग क्या बोलेंगे, अभिवहन तापीय प्रतिलोमन भी होता है, ठीक है, अभिवहन तापीय प्रतिलोमन भी होता है। तो ये अभिवहन ऊष्मा स्थानांतरण की एक विधि ये भी है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा, इसमें से एक प्रश्न आपका पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पे, और वो टॉपिक नेक्स्ट है आपका वायुमंडलीय दाब और हवाओं के बारे में, ठीक। तो वायुमंडलीय दाब और हवाओं के बारे में है कि वायुमंडलीय दाब में देखिए आपका जो बैरोमीटर है ये वायु दाब मापी यंत्र होता है। एक इंच बराबर थ्री पॉइंट फोर जो है एम बी होता है, एम बी यानी कि मिली बार। पास्कल आपका पी ए भी ये दाब मापने का एक यूनिट है या इकाइयाँ होती हैं। एक पॉइंट यहाँ पे देखिए, ऊंचाई बढ़ने के साथ क्या होता है दाब में, ऊंचाई बढ़ने के साथ जो है वायुमंडल पतला या विरल हो जाता है, तो दाब क्या होगा, कम हो जाएगा। तो यानी दाब जो आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू ऊंचाई यानी कि हाइट के। समझ में आई बात। जैसे आप ऊपर जाएंगे आपका दाब क्या होगा, कम होता चला जाएगा। सेम मामला आपका टेम्परेचर में भी है, ऊंचाई में बढ़ने के साथ टेम्परेचर क्या होगा, एक डिग्री कम होता है किसमें, 165 मीटर पे। क्लियर है, ठीक है। तो इसलिए दाब भी कम होगा और टेम्परेचर भी आपका क्या होगा, इन्वर्सली आपका वन एच के होगा, ठीक है। बैरोमीटर में यदि अचानक गिराव आ जाए उसके पैमाने में, ठीक है, तो ये तूफानी मौसम का संकेत देता है। और धीरे धीरे अगर मान लीजिए ऊपर बढ़ रहा है तो इसका मतलब कि वर्षा की स्थिति होगी, ठीक है। अब देखिए तापमान, वायुदाब का जो वितरण है उसको देख लीजिए। वितरण से पहले इनके प्रभावित करने वाले कारक देख लीजिए। प्रभावित करने वाले कारक, ठीक, तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तापमान हो गया जो क्या करेगा आपका वायुदाब को प्रभावित करेगा, क्योंकि जैसे जैसे ताप बढ़ेगा वायु क्या होती है, फैलती जाती है, और जब वायु फैलेगी तो क्या होगा, सघनता कम हो जाएगी और इसकी वजह से क्या होगा, जो प्रेशर है वो कम हो जाता है। दूसरी ओर हम लोग बात करें कि वायु कम ताप के कारण क्या होगा, संपीड़ित होगी, सघनता बढ़ेगी, दाब आपका उच्च हो जाएगा, तो जो तापमान है, टेम्परेचर है, ये आपका ये आपका inversely proportional to one upon P यानी कि प्रेशर के, दाब के। अभी आपने देखा था कि टेम्परेचर ये हाइट के भी इन्वर्सली है, जो प्रेशर है ये आपका हाइट की इन्वर्सली है। अब यहाँ से आप ये सोच रहे हैं कि यार जब टेम्परेचर बढ़ाने पे यानी ऊंचाई बढ़ाने पे टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा, ऊंचाई बढ़ाने पे प्रेशर भी क्या होगा, कम होगा, तो इसका मतलब कि ये दोनों डायरेक्ट आपके संबंधित होंगे? नहीं, टेम्परेचर बढ़ाने पे क्या होगा, जो प्रेशर है वो कम हो जाएगा। ठीक है, टेम्परेचर जैसे ही आप टी को बढ़ाएंगे पी आपका कम हो जाएगा प्रेशर। ठीक है, इसके अलावा हाइट की हम लोग बात करें तो हाइट में ऊंचाई के साथ जो है क्या होगा, हाइट आपका घटता जाता है, ये भी आपका वन अपान पी के अनुसार होगा। जलवाष्प की बात कर लें तो जब क्या होगा, पानी वाष्पित होता है तो गैस के रूप में वायुमंडल में प्रवेश करेगा और इसकी वजह से क्या होगा कि उसका जो प्लेस होगा वो अन्य अणु ले लेंगे। ठीक, तो जो शुष्क वायु की तुलना में यानी जो आर्द्र वायु है ये कम सघन होगी और शुष्क वायु की तुलना में कम दाब आरोपित करेगी, तो जो वो जलवाष्प है ये आपका क्या करेगी, प्रेशर को कम करेगी यानी कि कम दाब जनरेट करेगी। पृथ्वी का घूर्णन ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, जो आपका किसको प्रभावित करेगा, वायुमंडलीय दाब को प्रभावित करता है। पृथ्वी के घूर्णन की वजह से क्या होता है कि ध्रुवों पर वायु का अधिकांश भाग जो है विषुवत रेखा की ओर विक्षेपित हो जाता है और जो भूमध्य रेखीय क्षेत्र में पूरे साल जो है ज़्यादा मात्रा में उष्मा प्राप्त होती है, यानी कहाँ पे, इक्वेटर पे। किस वजह से होगा, क्योंकि ये आपका पोल से जो है घूर्णन के कारण जो है विषुवत रेखा की तरफ जो वायु है वो क्या होगी, विक्षेपित हो जाएगी और इसकी वजह से क्या होगा कि मात्रा ज़्यादा होगी और वायु गर्म हो जाती है, गर्म होकर हल्की होगी, तो यहाँ पे कौन सा क्षेत्र जनरेट हो जाएगा, इक्वेटर पे लो प्रेशर बेल्ट जनरेट होगा। ठीक है, ध्रुवों पर क्या होता है, वायु ठंडी होती है, तो वायु ठंडी होगी तो क्या होगा, भारी होगी, भारी होगी तो नीचे उतरेगी और वहाँ पे जो प्रेशर बनेगा ध्रुवों पर, इसीलिए हाई प्रेशर जनरेट होता है। ठीक है, इतना आपका क्लियर हो गया होगा। अब देखिए वायुमंडल का वितरण समझ लीजिए।
तो लंबवत वितरण जो ये है कि क्षोभ मंडल में 600 फीट या 180 मीटर पर जो है एक इंच या 3.4 जो मिली बार जो है ये क्या होता है, कम हो जाता है, ये ध्यान रखिएगा। 180 मीटर पे एक इंच कम हो जाता है और ये टेम्परेचर जो है एक सौ पैंसठ मीटर पे एक डिग्री सेंटीग्रेड कम हो जाता है। ठीक है, मीन सी लेवल से एक हज़ार तेरह दशमलव दो पाँच मिली बार, ठीक है, और पाँच किलोमीटर मीन सी लेवल पे क्या होगा, एक हज़ार तेरह मिली बार होगा जो दाब होगा, पाँच किलोमीटर पाँच सौ चालीस, दस किलोमीटर दो सौ चौंसठ, बीस किलोमीटर पे पचपन मिली बार। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा जो वायुमंडलीय दाब होगा कहाँ पे होगा, मीन सी लेवल पे होगा। ठीक, क्षैतिज रूपों में हम लोग बात करें तो वह लंबवत वितरण आपने देख लिया। क्षैतिज रूपों में बात करें तो इसको सात पेटियों में हम लोग डिवाइड करते हैं। कितनी पेटियों में? सात पेटियों में जनरली डिवाइड करा जाता है, जिसमें आपका यहाँ पे देख लीजिए जो सात पेटियाँ कौन सी हो गई। एक आपका क्या होगा, इक्वेटोरियल बेल्ट हो गया, भूमध्य रेखी। फिर जैसे ही आप आएंगे ऊपर, ठीक है, ये उच्च दाब पेटी हो गई, ठीक है, और उपोष्ण उच्च वायु दाब पेटी, फिर आपका निम्न वायु दाब पेटी, और आपका ध्रुवीय उच्च हो जाएगा, ध्रुवीय निम्न हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपका भूमध्य सागरीय जो पेटी होगी इसमें क्या होगा, बहुत सारी भूमध्य रेखीय जो पेटी होगी उसमें क्या होगा, पाँच डिग्री से लेके नॉर्थ और साउथ में जो है इसका विस्तार जो स्पेशली पाया जाता है उसको हम लोग डोलड्रम के नाम से जानते हैं। डोलड्रम पेटी जो आपका जीरो से लेके पाँच नॉर्थ और पाँच साउथ में पाया जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे धरातली पवनों का क्या होता है, अभाव पाया जाता है। ठीक, धरातली पवनों का अभाव पाया जाएगा। ठीक है, नॉर्थ में जो इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन यहाँ पे बनता है उसे हम लोग एन आई टी सी कहते हैं। साउथ में जो बनेगा उसको हम लोग साउथ इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन के नाम से जानते हैं। क्योंकि इसका जो विस्तार होगा ये टेन डिग्री नॉर्थ से लेके टेन डिग्री साउथ के पास होता है। किसका? जो भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटी होती है। ठीक है, जो भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटी होगी दस डिग्री नॉर्थ से लेके दस डिग्री साउथ तक होगी। इसे डोलड्रम पेटी के नाम से भी जाना जाता है। आईटीसी जेड का यहाँ पे निर्माण होता है। ठीक है, और यहाँ पे क्या होता है कि उत्तर पूर्वी पवनें और दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनों का भी क्या होता है, ये अभिसरण जोन होता है। ठीक है, इधर इधर से आपका क्या होगा, दक्षिण व्यापारिक पवन है, इधर से उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवन है, ये आएंगी। तो इनकी वजह से क्या होगा, यहाँ पे एक अभिसरण जोन यानी कि कन्वर्जेंस जोन हो जाएगा, जिसे हम लोग इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन के नाम से भी जानेंगे। ठीक है, भूमध्य रेखा के बारे में और पेटी के बारे में आप जानते ही हैं कि वर्षा के बारे में, संवहनी वर्षा, सारा कुछ। ठीक है, नेक्स्ट देख लीजिए, दो और तीन नंबर जो दिया है उपोष्ण कटिबंधी उच्च वायुदाब पेटी होती है, जो 25 से लेके 35 डिग्री के आसपास दोनों गोलार्धों में पाई जाती है। और यहाँ पे देखिए स्वच्छ आकाश होता है, वातावरण शांत, अस्वच्छांश, ये आपका कहाँ पे होता है, 30 से लेके 35 डिग्री नॉर्थ में होता है। ग्रीष्म में हम लोग बात करें तो पैसिफिक और पूर्वी आंध्र महासागर यानी कि जो आपका ईस्ट इंटर जो अटलांटिक ओशन, अंध महासागर किसको कहेंगे, अटलांटिक ओशन को कहते हैं। और चौथी और पांचवी जो पेटी होगी ये उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी होती है, जो 55 से लेकर 65 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी दोनों अक्षांशों में पाई जाएंगी। एक को हम लोग कहेंगे गतिजन्य, एक को कहेंगे तापजन्य पेटी। ठीक है, एक को क्या बोलेंगे, गतिजन्य बोलते हैं, एक को आपका तापजन्य पेटी के नाम से भी जानेंगे हम लोग। उत्तरी गोलार्ध में जो आपका इसको दो भागों में डिवाइड करा जाता है, एक आपका अल्यूशियन वाला पार्ट हो जाता है, एक आपका आइसलैंड वाला पार्ट हो जाता है। तो ये पांच पेटियां हो गई। छठी सातवीं जो पेटी होगी ये आपका ध्रुवीय उच्च वायुदाब पेटी है। इस पेटी में क्या होता है, इसका विस्तार जो है ध्रुवों पर होता है। यहाँ पे देखिए टेम्परेचर कम प्रेशर ज़्यादा होता है ध्रुवों पे। ठीक है, टेम्परेचर कम और प्रेशर ज़्यादा होता है। अब यहाँ से थोड़ा समझ लीजिए कैसे ये डिवाइड करा गया है। जैसे ये मान लीजिए आपका क्या हो गया, इक्वेटर हो गया, तो यहाँ पे क्या होगा, ये लो प्रेशर इक्वेटर का हो गया। इसके ऊपर क्या होगा, जैसे आप ऊपर आएंगे ये आपका sub tropical high pressure belt हो जाएगा। इसके ऊपर आपका जो sub tropical low pressure belt हो जाएगा। ठीक है, या इसे हम लोग कहेंगे सब पोलर लो, ये आपका लो प्रेशर बेल्ट होगा। और ऊपर जो है sub polar high pressure belt होगा। और नीचे जो हो जाएगा यहाँ पे आपका sub tropical high pressure belt, और इसके ऊपर यहाँ पे आपका उपध्रुवी sub polar low pressure belt, और यहाँ पे आपका sub polar high pressure belt. तो ये सात पेटियां जो क्षैतिज रूप में डिवाइड हो गई। ठीक है, इसीलिए यहाँ पे चार पांच जो डिवाइड करा गया है।
तो यहाँ पे मान लीजिए एक नंबर ये हो गया, दो नंबर ये हो गया, तीन नंबर ये हो गया, ठीक है, चार नंबर ये हो गया, पाँच नंबर ये हो गया निम्न वायुदाब, ये आपका छः नंबर हाई प्रेशर हो गया, सात नंबर भी हाई प्रेशर हो गया। तो एक नॉर्थ और साउथ में इसीलिए यहाँ पे हमने मेंशन करा है कि छः प्लस सात, चार प्लस पाँच, दो प्लस तीन, ठीक है, ये आपका नॉर्थ साउथ का दोनों का मिला के यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है, ठीक। यहाँ तक आप लोगों का क्या होगा, क्लियर हो गया होगा। आगे देख लीजिए, अब ये हवाओं के बारे में है, ठीक है। उच्च वायुदाब पेटियों के बारे में आपने जान लिया, निम्न वायुदाब पेटियों के बारे में जान लिया, ध्रुवीय निम्न वायुदाब, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब, ठीक है, उच्च वायुदाब, इन सब के बारे में आपने जान लिया बहुत ज़्यादा डिटेल्ड में, क्योंकि यहाँ पे कराने का मतलब टाइम बहुत हो जाएगा आपका। थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज़ और जान लीजिए, जो सेल्स होते हैं उसके बारे में, जो वायुमंडलीय परिसंचरण सेल है, यहाँ पे ये चीज़ें हो चुकी थी हीट ट्रांसफ़र, अब यहाँ पे परिसंचरण सेल के बारे में आपसे बात कर लें। चलिए, वायुमंडलीय परिसंचरण, ठीक है, ये बेसिकली तीन रूपों में होता है, जिसमें हमने आपका एक हेडली सेल पढ़ा है, हेडली सेल, दूसरा आपका कौन सा हो गया, फेलर सेल, फेरेल, ठीक है, Hadley, Hadley Ferrel, F E R R E L, ठीक है, फिर फेरल। उसके बाद आपका जो है ये आपका पूलर सेल है, तीन सेल हैं, ठीक। तो भूमध्य रेखा पर पृथ्वी से, पृथ्वी सूर्य से क्या होगी, अत्यधिक उष्मा प्राप्त करेगी, और इससे क्या होगा, हेडली सेल के बारे में जानिए कि जो इक्वेटर है ये आपका बेसिकली विषुवत रेखी जो पेटी होती है वो आपका हेडली सेल के नाम से जानी जाती है। और यहाँ पे क्या होगा कि संवहन धाराओं से क्या होंगी, यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा प्राप्त होगा, संवहन धाराओं से वायु ऊपर उठती है, और इसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पे कैसा प्रेशर जनरेट होगा इक्वेटर पे, लो प्रेशर जनरेट होगा। जैसे ही वायु ऊपर उठेगी फिर क्या होगी, ठंडी हो जाएगी, बादल बनेगा, वर्षा होगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे क्या होगा कि जो व्यापारिक पवनों का कन्वर्जेंस होगा, अभिसरण होगा, तो इसीलिए यहाँ पे क्या जनरेट हो जाएगा, I T C Z, inter tropical convergence zone हो जाएगा। यहाँ पे क्या होगा कि वायु वायुमंडल तक ऊपर उठती है, वायु यहाँ पे क्या होती है, अपसरित होती है और उत्तर दक्षिण दोनों ध्रुवों की ओर क्या होगी, बढ़े बढ़ती जाएगी, ऊपर जाके फैलेगी, इधर जाएगी, इधर जाएगी, ठीक। यह लगभग जो है कहाँ पे होता है, तीस डिग्री नॉर्थ से लेके साउथ में, उत्तर दक्षिण दोनों में क्या होगा, ये एक यहाँ पे ऊपर उठेगी वायु तो ठंडी हो जाएगी, और उप उष्ण कटिबंधीय या उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायुदाब क्षेत्र का निर्माण करेगी, क्योंकि यहाँ के यहाँ पे आपका फिर थर्टी डिग्री पे ही आपका क्या करेगी, गिरेगी।
ठीक है, थर्टी के ऊपर यहाँ पे गिरेगी तो ये हाई प्रेशर वहाँ पे हो जाएगा, जहाँ पे क्या होगी, ये अवतलित होगी। ठीक है, इसीलिए कहा जाता है कि उच्च दाब के कारण गर्म और शुष्क का यहाँ पे निर्माण होगा और कम बादल और कम वर्षा का क्षेत्र आपका यहाँ पे बन जाता है उपोष्ण वाले एरिया में। तो ज़्यादातर जो रेगिस्तान इसीलिए यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो हेडली सेल का जो संबंध है किससे हो गया, व्यापारिक पवनों से, व्यापारिक पवनों से। इसके अलावा किससे हो गया, इक्वेटर से। ठीक, तो ये ध्यान रखिएगा, भूमध्य रेखा पर और व्यापारिक पवनों से ये संबंधित होता है। ये देख लीजिए जो फेरल सेल की हम लोग बात कर रहे हैं, फेरल सेल जो है ये आपका तीस डिग्री नॉर्थ से ऊपर, ठीक है, नॉर्थ से साउथ में जो आपका यहाँ पे कौन सी पवनें हो गई, पछुआ पवनें, ये आपका जीरो से तीस होगा, ये तीस से साठ के बीच होगा, ठीक है। और कौन सी वेस्टर्लीज, ठीक, ध्रुवीय निम्न दाब पेटी की ओर यहाँ पे क्या होगा, वायु का प्रवाह होगा। तो यहाँ पे अगर फिगर से आप समझना चाहें तो समझिए, ये आपका क्या हो गया, हेडली सेल हो गया, और इसके ऊपर आपका ये फेरल सेल हो गया, ये आपका पोलर सेल हो गया। हेडली सेल में क्या होगा कि हवाओं की दिशा ये होगी, ठीक है, और पोलर सेल में क्या होगा कि हवाओं की दिशा ये होगी, इधर होगी, सॉरी ये फेरल सेल में, फेरल सेल में हवाओं की दिशा क्या होगी, ध्रुवी की तरफ। ये आपका ध्रुवीय पेटी हो गई या ध्रुवीय सेल हो गया, ये आपका फेरल सेल हो गया, ये आपका हेडली हो गया, ठीक है। ये दोनों गोलार्धों में देखने को आपको सेम ऐसे ही मिलेंगे, ठीक। ध्रुवों पे आपका सेम वही कंडीशन होगी। ध्रुवों पे क्या होगी, वायु क्या होगी, ठंडी हो जाएगी, तो यहाँ पे प्रेशर कैसा हो जाएगा, हाई प्रेशर हो जाएगा, ठीक है। और इसके द्वारा क्या होगा, इसीलिए इसे हम लोग ध्रुवीय उच्च दाब के नाम से भी जानते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे निचले अक्षांशों की ओर जो है ये आपका हवाएं चलेंगी और इस तरह से चलेंगी, और ये साठ डिग्री से ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये कौन सा सेल हो जाएगा, ये ध्रुवीय सेल या पोलर सेल के भी नाम से हम लोग इसे जानेंगे। तो ये आपका क्लियर हो गया होगा, हेडली सेल, पोलर सेल और फेरल सेल। जो एग्जाम में आपसे पूछा जाने वाला है, बस ये पूछेगा कि जो हवाएं इनसे संबंधित हैं कहाँ पे ये पाया जाता है। तो धरातल के समीप जो गतिशील वायु होती है इसे हम लोग क्या बोलते हैं, पवन या हवा कहते हैं। प्रभाव देखिए, वायुमंडलीय दाब से ये होती है, तो हाई प्रेशर से क्या होता है, लो प्रेशर की तरफ हवाएं चलेंगी। विषुवत रेखी पछुआ हवा हवा और विक्षेपक बल की वजह से भी होता है, घर्षण बल की वजह से भी क्या होगी, यहाँ पे वायु या पवनें चलती हैं।
ठीक है, तो हवाएँ जो है आपका एक आकस्मिक हवा होती है जो अचानक चलती है। ठीक है, स्थानीय हवाएँ होती हैं तो ये क्या होती हैं, तापमान और वायु के अंतर में दाब के कारण इनका निर्माण होता है, जो क्षोभ मंडल तक क्या होती हैं, सीमित होती हैं। इसके अलावा ग्रहीय पवनें होती हैं और मौसमी पवनें होती हैं। ठीक है, तो जो स्थानीय पवनें हैं ये स्थानीय कारकों से उत्पन्न होती हैं, तो इनका अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नाम होता है। जैसे चिनूक कहाँ पे चलती है, राकी में, उत्तरी अमेरिका के तटों के आसपास। ठीक है, और इसमें देखिए गर्म और ठंडी हवाओं के बारे में कुछ मेंशन करा गया है, तो उसको अलग से अभी हम आपको दिखा रहे हैं। तो पहले यहाँ नाम देख लीजिए, फिर एक एक करके उसका डिटेल भी दिखा देंगे। गर्म पवनों में चिनूक, चिनूक को क्या आपका हिमभक्षी भी कहा जाता है। फान जो है स्विट्जरलैंड में चलती है। हरमट्टन सहारा रेगिस्तान, सिरोको मिस्र इटली स्पेन में, नॉर्वेस्टर आपका जो है न्यूजीलैंड में, ब्रिक फील्डर जो है ऑस्ट्रेलिया में है, सामल आपका ईरान में है, खमसिन है, ठीक है, और सिमुम है ये आपका अरब में है, खमसिन मिस्र में, सिमुम अरब में, सांटा आना दक्षिणी कैलिफोर्निया में, लू आपका इंडिया वाला हो गया, ठीक है, काराबुरान चीन और तारिम बेसिन में, सामन में ये आपका ईरान में, और ये क्या हो गई आपकी गर्म पवनें हो गई। ये आपका ठंडी स्थानीय पवनें जो है ये भी जान लीजिए। मिस्ट्रल है, ये ठंडी है, स्पेन और फ्रांस में चलती है। ठीक है, बोरा जो है ये इटली यूगोस्लाविया, ब्लिजार्ड ये आपका कनाडा का हो गया, नादर्स और पुरगा हो गया, वाइस है लेवेंटर, पंपेरो जो है ये आपका ठंडी में आती हैं। ठीक है, स्थानीय हवाएँ हैं ये। बोरा जो है आपका एड्रियाटिक सागर से पहाड़ों के नीचे चलने वाली ठंडी शुष्क और उत्तर पूर्वी पवनें होती हैं। ब्लिजार्ड आपका विनाशकारी है, ठंडी और बर्फीली होती है। मिस्ट्रल जो है ये आपका आल्पस की ठंडी पवन है और ये फ्रांस के ऊपर राइन घाटी से होते हुए भूमध्य सागर की तरफ चलती है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ग्रही पवनों में पृथ्वी की ग्रही उपज होती है, जिसमें आपका व्यापारिक आपने पढ़ा, पछुआ पढ़ा, ठीक है, तीस से पैंतीस में पछुआ, और इसे ही हम लोग यहाँ पे अश्वक्षांश के नाम से भी जानते हैं, जो तीस पैंतीस वाला है। ध्रुवों पे साठ से पैंसठ हो गया। ठीक है, और इसके अलावा जो आपका मौसमी हवाएं हैं, तो मौसमी हवाएं दो टाइप की आप पढ़े होंगे, एक आपका समुद्री समीर होता है, एक आपका स्थलीय समीर होता है। ठीक है, जलीय समीर और स्थलीय समीर। तो ये क्या होते हैं कि सिक्स मंथ से ये आपका ओशन से अर्थ चलते हैं, सिक्स मंथ आपका अर्थ से ओशन की तरफ चलते हैं।
ठीक, तो ये आपका क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट आते हैं। यहाँ पे देखिए ब्लैक रूलर जो ब्लैक रूलर जो विंड है गर्म है, और ये क्या होती है, नॉर्थ अमेरिका के बृहत मैदानों से दक्षिण पश्चिम और दक्षिण नॉर्थ वेस्ट यानी उत्तर पश्चिम में ये प्रवाहित होती है, जो गर्म हवा हो गई। पंपेरो अर्जेंटीना की हो गई, चिली की, जुंडा अर्जेंटीना और उरुग्वे, और बिरजोन जो है आपका पेरू और चिली में ये चलती है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट जो आपका है जेट स्ट्रीम के बारे में जानना है आपको, तो यहाँ पे थोड़ा सा आप गर्म हवाओं के बारे में भी जान लीजिए। चलिए इस पे हम लोग आ जाते हैं, यहाँ पे लिख के बता देते हैं गर्म हवाओं के बारे में। जो गर्म वायु प्रवाहित होती है, ठीक है, स्थानीय वायु है, जिसमें आपका सबसे ज़्यादा प्रमुख जो पूछा जाता है लू के बारे में, तो लू आपका जो है ये भारत में प्रवाहित होती है, उत्तर के विशाल मैदान में। कैसी है ये? गर्म वायु है जो ऊपर पहले ही, और ये पश्चिम से पूर्व की ओर चलती है, ठीक है। आमतौर पर ये दोपहर के बाद चलती है। इंडिया में अप्रैल मार्च लास्ट से अप्रैल मई तक ये आपका ज़्यादातर देखने को मिलती है। इसके अलावा जो है फॉन है, फॉन क्या है, ये तेज और धूल भरी स्थानीय गर्म वायु होती है और ये आपका आल्प्स की श्रृंखला से नीचे, ठीक है, क्षेत्रीय दाब प्रवणता के कारण ये उत्पन्न होती है। और ये क्या करती है कि पवनाभिमुख ढाल पर ये वर्षा भी करती है, ये वर्षा भी करती है फॉन जो है आल्प्स श्रेणी में, ठीक है। पहाड़ों के शिखरों को पार करने के बाद गर्म और शुष्क वायु के रूप में ये आपका ढालों से नीचे उतरने लगती है। और ये जो आपका फॉन है ये आल्प्स के ढालों से नीचे जब उतरती है तो ये क्या करेगी, वहाँ पे जो बर्फ जमे रहते हैं उससे क्या होगा, हिम मुक्त भी ये कर देती है। तो जो हिम मुक्त हो जाएगा, बर्फ पिघल जाएगा, तो वहाँ पे क्या होगा, चारा भूमि भी विकसित हो जाती है, ठीक है। सेम यही चीज़ें चिनुक के बारे में कही जाती है, इसे हिमबक्षी के नाम से जाना जाता है। और ये आपका राकीज के ढालों पे चलती है, वहाँ पे बर्फ जमा होता है उसको ये क्या करती है, पिघला देती है। यूएसए और कनाडा के पूर्वी ढलान से ये देखी जाती है। नेक्स्ट है आपका सिरोको। सिरोको जो है ये आपका गर्म हवा है, ये आप जान ही रहे हैं। इसका उद्गम जो है बसंत के दौरान कहाँ पे होता है, सहारा मरुस्थल में होता है। और भूमध्य सागर को ये क्या करती है, पार करके आपका इसको ही स्पेन में जो है सिरोको को लेवेचे कहते हैं, ठीक है। और मिस्र में इसी को सिरोको को मिस्र में खमसिन कहा जाता है।
एजियन सागर के पास जो है इसको क्या बोला जाता है, घरवी। ये नया नाम आपको देखने को मिलेगा, घरवी धरवी जो भी मिले, ठीक है। और हरमट्टन जो है वो आपका डॉक्टर भिंडी से कहते हैं। ये उत्तर पश्चिम अफ-, अफ्रीका जो सहारा मरुस्थल है हरमट्टन, या इसे डॉक्टर विंड भी कहते हैं। गर्म है चूँकि उस समय जो है आपका उत्तर पश्चिमी जो सहारा मरुस्थल है, यहाँ पे क्या होता है कि ह्यूमस की मात्रा ज़्यादा होती है और इसकी वजह से वहाँ पे बीमारियाँ होती हैं। और जब ये चलती है तो जो ह्यूमस है उसको सोख लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है, और इसकी वजह से क्या होता है वहाँ पे खुशहाली और हरा भरा हो जाता है, इसीलिए इसको डॉक्टर विंड के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, इतना आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट आ जाइए, जिस स्ट्रीम के बारे में थी क्षोभ मंडल में चलती है और पश्चिम से पूर्व इसकी दिशा दिशा ध्यान रखिएगा। शीतकाल में ये अधिक प्रबल होती है। ये पूछा गया प्रश्न है कि ग्रीष्म में प्रबल होती है या शीत में, कथन कारण बना के। 20 डिग्री अक्षांशों से ध्रुवों तक जो है ये लगभग साढ़े सात से लेकर चौदह किलोमीटर ऊंचाई पर पाई जाती है। इसका जो मार्ग होता है, कैसा मार्ग ये धारण करते हुए चलती है, विसर्प के आकार का। ये पांच टाइप में होती है। एक आपका ध्रुवीय वाताग्र जेट स्ट्रीम होती है, ये शीत और गर्म वाताग्र के मिलने से बनती है, चालीस से साठ डिग्री अक्षांश पे। इसकी जो ताप प्रवणता अधिक होती है और ये पश्चिम से पूर्व चलती है। उपोष्ण कटिबंधीय पछुआ जेट स्ट्रीम दूसरा वाला है, ये तीस से पैंतीस है, ठीक है। ध्रुवीय जेट स्ट्रीम क्या होगी, वो चालीस से साठ हो गई। उपोष्ण वाला ये आपका तीस से पैंतीस लैटिट्यूड में, ये इसकी जो स्पीड है लगभग तीन सौ चालीस से तीन सौ पचासी के आसपास है और दाब जो यहाँ पे है दो सौ से लेके तीन सौ मिली बार है। नेक्स्ट है आपका उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम। अभी आपने उपोष्ण कटिबंधीय पछुआ वाली देखा, अब ये आपका पूर्वी जेट स्ट्रीम है जो क्षोभ मंडल में चलती है, पैंतीस से लेके आठ डिग्री है, जो नॉर्थ लैटिट्यूड पे ही आपका देखने को मिलती है, भारत और अफ्रीका में विशेष तौर पे। और 180 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी क्या होती है, रफ्तार होती है। फोर्थ नंबर पे आपका जेट स्ट्रीम जो है वो ध्रुवीय है, जो रात वाली है, ये समताप मंडलीय है, सागर तल से लगभग 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर देखने को मिलती है, यानी कि बेसिकली ये 9 से 12 किलोमीटर में आसपास रहती है, तो कुछ स्पेशल है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका स्थानीय जेट स्ट्रीम। ये क्या होती है, स्थानीय ताप एवं गति के कारण या गति की दशाओं के कारण ये आपका क्या होती है, कुछ खास स्थानों पे ही देखने को मिलती है, जो आपका स्थानीय जेट स्ट्रीम हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आपका है आर्द्रता और वर्षण, ठीक। आर्द्रता और वर्षण की हम लोग बात करें तो इसमें आपका देखिए बादल जो है उसके बारे में आपका दिया गया है कि उच्च स्तरीय जो बादल है अल्टो स्ट्रेटस क्लाउड है, ये भूरे और नीले रंग की पट्टी के चादर है। सूर्य और चंद्रमा जो है यहाँ पे स्पष्ट दिखाई नहीं देता, विस्तृत क्षेत्र में ये वर्षा करते हैं। पच्चीस हजार से छः हजार मीटर यानी कि छः किलोमीटर से पच्चीस के आसपास ये रहेंगे अल्ट्रो स्टेटस।
इसी में आपका जो है आ जाएगा उच्च कपासी बादल, ठीक है, इसे उच्च स्तरीय बादल कहते हैं। उच्च में ये श्वेत और भूरा ऊनी रंग का होगा, इसको समझ लीजिए। बैरोमीटर का पहले ही हमने बता दिया कि सर्वाधिक जो है आपका समुद्री सतह पे दाब होता है और अचानक गिरावट किसका संकेत होता है, आंधी का। धीरे धीरे उत्थान जो है वर्षा का संकेत करता है। दूसरा जो है आपका जो निम्न स्तरीय बादल होते हैं, ये 2500 मीटर यानी 2 किलोमीटर 2.5 किलोमीटर से कम ऊंचाई पे होते हैं। इसमें आपका स्तरीय कपासी रंग भूरा होता है, स्तरीय बादल कोहरा की तरह दिखता है। कपासी बादल जो है ये आपका गोभी के फूल के समान दिखता है, ठीक है। वर्षा स्तरीय जो बादल है ये सबसे ज्यादा वर्षा करता है, ये आपका ऊपर से नीचे तक का क्रम था, ठीक है। जो कपासी वर्षी बादल है, कपासी बादल हो गए फूल गोभी के समान। कपासी वर्षी जो बादल है ये आपका लंबवत होता है, थंडर क्लाउड के नाम से इसे जानते हैं। ओला और तड़ित झंझा के साथ इसमें भारी वर्षा होती है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए जो उच्च बादल यानी कि 6000 मीटर से अधिक ऊंचाई पे, जिसमें पक्षाभ बादल हो गए, तो अधिक ऊंचाई पर बिखरे होते हैं, रेशम की तरह दिखते हैं, हिमकणों से इनका निर्माण होता है, ये सफ़ेद दिखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए I T C Z के बारे में क्या होता है। I T C Z intertropical convergence zone जो है क्या होता है कि भूमध्य रेखा या उसके समीप क्षेत्रों में पाई जाने वाली निम्न वायुदाब की जो पेटी है, जहाँ पे क्या होता है और उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी जो व्यापारिक पवनें हैं ये क्या करती हैं, ट्रेड विंड्स जो है यहाँ पे आके कन्वर्जेंस होती हैं, अवसरित होती हैं, नीचे बैठती हैं, तो इसलिए इसे हम लोग क्या बोलते हैं, I T C Z बोलते हैं। I T C Z में जो वायु होती है कैसी होती है, आपका शांत वायु का यहाँ पे देखने को मिलती है। जलवायु प्रदेश की बात कर लें तो विषुवत रेखीय जलवायु प्रदेश 10 डिग्री नॉर्थ से साउथ में, ठीक है। विस्तार देखिए अमेजन बेसिन, कांगो बेसिन, पूर्वी द्वीप समूह, ठीक। रेनफॉल यहाँ पे 200 सेंटीमीटर और टेम्परेचर लगभग 20 से 30 डिग्री। यहाँ पे जो वन का विस्तार पाया जाएगा ये सघन सदाबहार वनों का स्पेशली विस्तार पाया जाता है। नेक्स्ट है आपका समाना तुल्य जलवायु, तो समाना तुल्य जलवायु ये 7 से लेकर 20 डिग्री अक्षांशों के बीच पाई जाएगी। और समाना तुल्य आपका विस्तार जो है दक्षिण अमेरिका, मध्य अमेरिका, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, विस्तार आपसे पूछता है। तो समाना तुल्य जो जलवायु है इसमें क्या होगा, ये ब्राजील की उच्च भूमियाँ हो गया, बोलीविया, पराग्वे और अर्जेंटीना इसमें है। मध्य अमेरिका में आपका क्यूबा हो गया, जमैका हो गया। अफ्रीका में सूडान और सेनेगल, गायना, माली, नाइजर, ये सब जो है कंट्री आती हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपका है उष्णकटिबंधीय जो मानसूनी जलवायु है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, एएम के नाम से कोपेन ने वर्गीकृत किया है। तो महाद्वीपों के पूर्वी भाग में पाई जाएगी, जिसमें भारत, पाक, बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार, दक्षिणी चीन, Thailand, Cambodia, Vietnam, Laos, Philippines हैं, ठीक है। मरुस्थली जो जलवायु होगी, जिसे उसने बी एस एच या बी डब्ल्यू एच की श्रेणी में रखा, ठीक है। तो मरुस्थली जो जलवायु होती है कहाँ पे पाई जाती है, 15 से लेकर 30 डिग्री नॉर्थ और साउथ में, ये ध्यान रखिएगा। उष्णकटिबंधीय जो मानसूनी जलवायु पाई जाएगी ज़्यादातर कहाँ पे होगी? महाद्वीपों के पूर्वी भागों में, ठीक। जो आपका उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु होगी पंद्रह से लेकर तीस डिग्री अक्षांशों में पश्चिमी भागों महाद्वीपों में, जैसे एशिया का थार अरब है, सहारा है, कालाहारी है, पश्चिमी मरुस्थल है, ये सभी जो आटाकामा वाला, ठीक है। इसमें टेम्परेचर तीस से पैंतीस होगा, वर्षा जो है दस से लेकर पच्चीस होगा। वृक्ष जो है कटीली झाड़ियाँ, कैक्टस और बबूल के वृक्ष देखने को मिलेंगे। भूमध्य सागरीय जलवायु जिसे सी एस कहते हैं, तीस से लेकर पैंतालीस जो अक्षांशों के बीच महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में। इसका विस्तार मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा गया प्रश्न में। कैलिफोर्निया घाटी, यूरोप का तटीय भाग, मोरक्को, ट्यूनीसिया, मध्य चिली, दक्षिण अफ्रीका, अल्जीरिया और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में कहाँ पे? पश्चिमी भागों में ये आपका पाई जाएगी। टेम्परेचर की हम लोग बात करें तो पाँच से लेके पंद्रह डिग्री। रेनफॉल यहाँ पे जो है सैंतीस से लेके पचहत्तर यानी सौ सेंटीमीटर से कम। जो यहाँ पे वृक्ष है नींबू, संतरा, जैतून यानी फल की खेती ज़्यादातर होती है, अंजीर, खुबानी, ओक है, वालनट है, चेस्टनट है, सिडार है और साइप्रस है, ये वृक्ष यहाँ पे पाए जाएंगे। चीन तुल्य जो क्लाइमेट होगी यहाँ पे पच्चीस से लेके पैंतालीस डिग्री ये आपका, ठीक है, पाई जाती है अक्षांशों पे और पूर्वी भाग में पाई जाएगी। उत्तरी मध्य चीन, दक्षिण कोरिया, दक्षिणी जापान, दक्षिण पूर्वी यूएसए और उत्तरी अर्जेंटीना, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका, यहाँ पे ये पाई जाएगी। वर्ष भर वर्षा यहाँ पे होती है, ठीक है। और यहाँ पे जो चक्रवात आते हैं जिसमें आपका टाइफून जापान में आपका टाइपू कहते हैं, ठीक है, चीन में टाइफून कहते हैं, हरिकेन आपका यूएसए में है। वृक्ष में साइप्रस है, एस है, रेडगम है, ओक है, चेस्टनट, पाइन और ठीक है ओक है, ठीक है, ये मिश्रित वनों के अंतर्गत आएंगे। पश्चिमी यूरोपीय तुल्य जलवायु में ये चालीस से लेकर पैंसठ डिग्री पश्चिमी भागों में पाई जाएगी। नॉर्थ वेस्ट यूरोप हो गया, वेस्ट कनाडा है, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट यूएसए में, साउथ चिली में, ऑस्ट्रेलिया, तस्मानिया में। यहाँ पे वर्षा क्या होगी? वर्ष भर प्राप्त होगी। डेनमार्क, आयरलैंड, पश्चिमी जर्मनी, नॉर्वे, स्पेन, फ्रांस, वहाँ पे भी पाई जाएगी। ओक, लिंडेन और एल्म, देखिए यूरोपीय तुल्य जलवायु यूरोप में पाई जाएगी, चीन तुल्य चीन या उसके आसपास वाली कंट्री में पाई जाएगी, ठीक है। सेंट लॉरेंस तुल्य जो जलवायु है पैंतालीस से लेकर पैंसठ डिग्री नॉर्थ में, ठीक है, और पूर्वी भागों में पाई जाती है, स्पेशली आपका कनाडा में, यूएसए में, नॉर्थ ईस्ट चाइना में, ठीक है, और कोरिया में, जापान में, ठीक है। यहाँ पे जो वन पाए जाएंगे सेंट लॉरेंस में कोणधारी वन और घास के मैदान कैसे हो जाएंगे? प्रेयरी वाले होंगे।
शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमियाँ जो प्रेयरी तुल्य जलवायु के नाम से जानी जाएगी, चालीस से लेकर साठ डिग्री, ठीक है। वर्षा यहाँ पे पच्चीस से पैंसठ होगी, टेम्परेचर यहाँ पे अट्ठारह से चौबीस है, ठीक है। दक्षिण पश्चिम साइबेरिया, मंगोलिया और मरे डार्लिंग जो नदी है उसके बेसिन में ट्रांसवाल, मध्य मध्य अर्जेंटीना, दक्षिणी कनाडा, यूएसए में पाई जाएगी। एशिया की हम लोग बात करें तो एशिया में घास भूमियों को स्टेपी, यूरोप में पुस्टाज या हंगरी में पुस्टाज, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका में प्रेयरी, साउथ अमेरिका में पंपास, साउथ अफ्रीका में बेल्ट, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स के नाम से भी हम लोग जानते हैं, ठीक। नेक्स्ट देखिए आपका जो क्लाइमेट है वो है टैगा तुल्य। तो टैगा तुल्य में क्या होता है, यह सर्वाधिक उच्च अक्षांशों में पाई जाएगी, पचपन से लेकर सत्तर डिग्री अक्षांशों के आसपास उत्तरी गोलार्ध में, ये ध्यान रखिएगा नॉर्थ में ही पाई जाएगी, साउथ में नहीं। समझ में आई बात, ये पूछा जाता है। और दक्षिणी कनाडा में इसका विस्तार है, उत्तरी यूरोप में, रूस में है। शीत ऋतु यहाँ पे होती है, वृक्ष पाइन है, फर है, स्प्रूस है और लार्च है। इसके अलावा जो है क्लाइमेट ये आपका है टुंड्रा जलवायु। तो टुंड्रा जलवायु आपका जो है पैंसठ डिग्री अक्षांश या उससे ऊपर पाई जाती है दोनों गोलार्धों में, और जीरो से लेकर दस डिग्री यहाँ पे टेम्परेचर होता है। उत्तरी कनाडा, ग्रीनलैंड, ठीक है, स्कैंडिनेवियन कंट्री में पाई जाती है। यहाँ पे जो लाइकेन और मॉस जो है यहाँ की हवाएँ में आपके वृक्ष हो गए एक तरह से, वृक्ष क्या है ये, यहाँ पे घास फूस जड़ियाँ ये सब हो गई। तेज हवा वाली रात में ओस नहीं बनता, पॉइंट देख लीजिए। आपसे पूछा जाएगा कि ओस कब पड़ता है, अगर तेज हवा वाली रात रहेगी तो ओस नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वाष्पीकरण की दर जो है तेज हो जाती है और सर्वाधिक वार्षिक तापांतर जो है ये आपका ध्रुवों पर होता है। सबसे कम जो वार्षिक तापांतर है ये भूमध्य रेखा पे होता है। वार्षिक तापांतर का मतलब क्या हो गया कि वर्ष में मैक्सिमम और वर्ष में मिनिमम जो टेम्परेचर है। नेक्स्ट आइए, अब देखिए यहाँ पे तापीय प्रतिलोमन है, ठीक। तापीय प्रतिलोमन होता क्या है इसको थोड़ा सा जान लीजिए, फिर आते हैं और डिटेल्ड में, ठीक। तो जनरली हमने अभी तक पढ़ा कि जैसे ऊपर जाएंगे धरातल के तो क्या होगा, टेम्परेचर आपका एक डिग्री कम होता जाएगा, ठीक। कितने पे, 165 मीटर हाइट पे। और यही यदि टेम्परेचर कम होने के बजाय क्या हो, बढ़ जाए, ठीक है। यहाँ पे देखिए सामान्यतः क्या होगा, ऊंचाई के साथ जो टेम्परेचर होगा ये घटता जाएगा, लेकिन जब ये घटने के बजाय क्या हो जाए, बढ़ जाए, ठीक, तो ऊंचाई के साथ क्या होगा, घटने के बजाय बढ़ने लगे, तो ये आपकी स्थिति हो जाएगी व्युत्क्रमणता की, यानी कि इन्वर्जन की। इसी को हम लोग बोलेंगे थर्मल इन्वर्जन। ठीक, तो तापमान प्रतिलोमन यह दशा जो है स्वच्छ आकाश, शुष्क वायु, मंद समीर की स्थिति में अधिक प्रभावी होती है। ठीक है, यानी कि तापमान प्रतिलोमन वहां पे ज़्यादा देखा जाएगा जहां पे क्या होगा, स्वच्छ आकाश होगा, शुष्क वायु होगी, मंद समीर होगी, यानी कि हवाएं भी वहां पे जो है धीरे धीरे प्रवाहित होंगी, वहां पे आपका जो है थर्मल इन्वर्जन या तापीय प्रतिलोमन विशेष रूप से देखने को मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए इसी में पॉइंट है, घने कोहरे इसके लिए उत्तरदायी होते हैं। घना कोहरा भी क्या होगा, इसके लिए उत्तरदायी होगा। और नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे जो मेंशन करा गया है, घने कोहरे इसके लिए उत्तरदायी होते हैं। पर्वतीय घाटियों में तीव्र विकिरण के कारण क्या होगा, ऊपर यानी रात्रि में तेजी से ये ठंडे हो जाते हैं और इसके विपरीत घाटी में क्या होगा, उष्मा ह्रास होगा। तो क्या होगा, उच्च तापमान यहाँ पे बना रहता है, यानी कि जो संपर्क वाली वायु यहाँ पे होगी ये भी क्या होगी, गर्म होगी, क्योंकि नीचे जो घाटियां हैं वहाँ पे जो उष्मा का स्थिति है वो क्या होगी, मेंटेन रहेगी। अगला देखिए, कैटाबेटिक जो वायु होती है वो कैटाबेटिक और एनाबेटिक दो वायु के प्रकार आपसे पूछे गए एग्जाम में, आप प्रीवियस ईयर सॉल्व करेंगे वहां पे आपको मिलेगा। ठीक, तो कैटाबेटिक क्या होता है, पर्वतीय ढलानों पर ठंडी और भारी वायु गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से नीचे की ओर खिसक जाती है और घाटियों में भर जाती है, इसे हम लोग कैटाबेटिक पवन बोलेंगे। जैसे ये पर्वतीय ढलान हो गया, यहाँ से क्या होगा, भारी और ठंडी वायु क्या होगी, जो गुरुत्वाकर्षण बल है इसकी वजह से आकर्षित होगी, तो इसकी वजह से यहाँ पे आपका ठंडी वायु भर जाएगी, कहाँ पे, पर्वतीय ढलानों से घाटियों में भर जाएगी, और घाटियों में जब भर जाएगी तो इसे हम लोग कैटाबेटिक कहेंगे। और यही उल्टा, जब घाटी की जो गर्म वायु है, यहाँ पे जो गर्म वायु हो जाएगी घाटी के अंदर जो है, ये क्या होगी, ऊपर चढ़ेगी गर्म होके, जब ये ऊपर उठ जाएगी इसे हम लोग एनाबेटिक कहेंगे। तो कैटाबेटिक और एनाबेटिक आपका क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो तापीय प्रवणता के कारण या व्युत्क्रमणता के कारण जो है अंतर पर्वतीय घाटियों में बस्तियां और खेत जो है ढलानों के ऊपरी भागों में ही स्थित होते हैं। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, पूछा जाएगा जो अंतर पर्वतीय घाटियों में बस्तियाँ बनाई जाती हैं, जबकि खेत कहाँ पे? ढलानों के ऊपरी भागों में बनाए जाते हैं। कारण क्या है? तापीय व्युत्क्रमणता के कारण। जापान के सुवा बेसिन में सहतूत और भारत में सेब की जो बागवानी है पर्वतीय ढालों के निचले भागों पर नहीं बनाई जाती है। कारण क्या है? तापीय व्युत्क्रमणता की वजह से जो है ये नहीं बनाई जाती, क्योंकि उस तरह की दशाएँ इनको नहीं मिल पाएगी। जो तापीय प्रतिलोमन होता है ये आपका क्या होगा? अधिक ऊंचाई पर। तापीय प्रतिलोमन अधिक ऊंचाई पर अधिक होगा, ठीक है। ये आपका हाइट बढ़ने पर ज़्यादा होगा। कारण क्या होता है? क्योंकि पार्थिव विकिरण द्वारा जो ऊपरी गर्म परत है इसको ठंडा करने में अधिक समय लगेगा, जबकि जो धरातल है इसके निकट जो लेयर होगी यहाँ पे जो प्रतिलोमन होगा, ठीक है, ये क्या होगा? अल्पकालिक होगा, थोड़े समय के लिए होगा। क्यों? क्योंकि विकिरण द्वारा जो धरातल के निकट की ठंडी परत है इसका जो लोप होगा ये शीघ्र हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए जो और यहाँ पे मेंशन करा गया है तापीय विसंगति के बारे में। तो तापीय विसंगति से पहले कुछ आपका जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है जो थर्मल इन्वर्जन में आपने पढ़ा है उसको यहाँ पे और डिफाइन कर देते हैं, ठीक। तापीय प्रतिलोमन उसके प्रकारों को भी। तो तापीय प्रतिलोमन की हम लोग बात कर रहे थे, तो ये आपका ध्रुवीय प्रदेशों और मध्य अक्षांशों के जो हिमाच्छादित भाग या घाटियां होती हैं वहां पे क्या होता है? अधिक होता है। कहाँ कहाँ पे? ध्रुवीय प्रदेश, ठीक है, इसके अलावा कहाँ पे? मध्य अक्षांश में। ये पूछा गया प्रश्न है इसलिए यहाँ पे मैं आपको अच्छे से डिफाइन कर रहा हूँ। तो तापीय प्रतिलोमन ध्रुवीय प्रदेश और मध्य अक्षांशों के जो बर्फ से ढके या हिमाच्छादित भाग हो गए, घाटी होगी, वहां पे अधिक होगा। वायुमंडलीय स्थिरता की दशाओं के कारण क्या होता है कि वर्षा की संभावना कम हो जाती है और प्रतिचक्रवाती स्थिति उत्पन्न हो जाती है। और इसीलिए आप देखते हैं कि जो मरुस्थल हैं वो क्या होते हैं कि पश्चिमी भागों में विकसित होते हैं महाद्वीपों के। कारण क्या है कि यहाँ पे प्रतिचक्रवाती दशाएं अधिक प्रबल हो जाती हैं। तो तापीय प्रतिलोमन के लिए जो आपका या तापीय थर्मल इन्वर्जन के लिए अच्छी दशाएं कौन सी हैं? शुष्क वायु, स्वच्छ आकाश, ठीक है, लंबी रातें, ये सभी जो है इसके लिए अच्छी स्थिति को प्रदर्शित करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आइए इसके टाइप्स को जानिए, प्रकारों को जानिए। किसके प्रकारों की हम लोग बात कर रहे हैं? तो ये आपका है तापीय प्रतिलोमन के प्रकारों को। तो ये तापीय प्रतिलोमन जो है विभिन्न प्रकार के होते हैं। एक आपका होता है तापीय प्रतिलोमन, अभिवहनीय प्रतिलोमन और यांत्रिक प्रतिलोमन। ठीक है, इसमें आपका अप्रवाही होता है और कौन सा होता है, धरातली प्रतिलोमन होता है और कौन सा होता है, उच्च वायुमंडलीय प्रतिलोमन। ठीक है, उच्च वायुमंडलीय प्रतिलोमन होता है। और जो अभिवहनी प्रतिलोमन है या एडवेक्शनल इन्वर्जन है, इसमें आपका वाताग्री है, वाताग्र के द्वारा जो प्रतिलोमन होता है, घाटी प्रतिलोमन है, और यहाँ पे क्या है कि क्षैतिज प्रतिलोमन या धरातली प्रतिलोमन भी इसके अंतर्गत आएगा। ठीक है, यांत्रिक प्रतिलोमन या मैकेनिज्म जो इन्वर्जन हो जाएगा, इसमें आपका अवतलन प्रतिलोमन आता है और विक्षोभ प्रतिलोमन आता है। अवतलन और विक्षोभ, इसको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं या। और तापीय प्रतिलोमन की जो अनुकूल दशाएं क्या है, जाड़े की, इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा, जाड़े की दीर्घकालीन रातें, स्वच्छ आकाश या बादल रहित आकाश, स्वच्छ और बादल रहित आकाश जो है इसके लिए। इसके अलावा शांत और स्थिर वायु, शांत और स्थिर वायु ये भी इम्पोर्टेंट है। किसके लिए, तापीय प्रतिलोमन की अनुकूल दशाओं के लिए। वायुमंडल क्या होना चाहिए, शांत होना चाहिए और स्थिर होना चाहिए। धरातल के पास क्या होती है, शुष्क पवनें हों। ठीक है, यहाँ तक आपका क्या हो गया, क्लियर हो गया होगा। तो तापीय व्युत्क्रमणता का महत्व क्या होता है, तापीय व्युत्क्रमणता जो अभिवहन व्युत्क्रमणता है ये आपका क्या होती है, क्षैतिज होती है। यानी कि जब किसी क्षेत्र में ठंडी हवा का क्षैतिज प्रवाह होगा तब वहां पे क्या होगा, अभिवहनी व्युत्क्रमणता यानी कि एडवेक्शनल। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये क्षैतिज जब प्रवाह होगा वायु का तो वहां पे क्या होगा, अभिवहन होगा। ये पूछा गया प्रश्न है, इसलिए इसको दोबारा से मैं यहाँ पे आपका रिवाइज कर दे रहा हूँ। ये तापीय प्रतिलोमन ये धरातली है या सतही हो जाता है। ठीक है, तो हिम से आच्छादित धरातल हो गया, शुष्क वायु होगी, शांत और स्थिर वायुमंडल हो गया, साफ और बादल रहित आकाश हो गया, सर्दियों की लंबी रातें हो गई। ये आपका थर्मल इन्वर्जन के लिए अनुकूल दशाएं होती हैं।
ठीक, यदि हम लोग इसके महत्व की बात करें कि क्या महत्व है, क्यों हम इसको पढ़ते हैं, तो पहला ये कि ये वर्षण में मदद करता है। इसमें मदद करेगा, कलर चेंज कर दे रहे हैं, वाइट कर दे रहे हैं, ठीक है, वर्षण में मदद करेगा, बादल जिससे बनेगा, पाला होने में मदद करता है कौन, थर्मल इन्वर्जन। ठीक है, थर्मल इन्वर्जन क्या करता है, वायुमंडल में स्थिरता लाता है, वायुमंडल में स्थिरता लाता है। और क्या इसका इम्पोर्टेंस है, कभी-कभी जो संवहन बादलों को बहुत ऊंचाई पे जो है उठने से रोकता है, और इसकी वजह से क्या होता है, जैसे कोहरा बहुत ज़्यादा है तो कोहरा की दृश्यता भी क्या होती है, कम होती है। ठीक, किसकी वजह से, तापीय व्युत्क्रमणता की वजह से, क्योंकि जब दृश्यता कम होगी आप आसानी से गाड़ी वगैरह चला लेंगे, दृश्यता ज़्यादा रहेगी। ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो दिया गया है कि तीव्र गरज और बवंडर के साथ जो है यहाँ पे तापमान, तीव्र गरज, कोहरे में जो दृश्यता है उसको ये दृश्यता के कारण बनने वाला कोहरा जो है, यानी तापीय व्युत्क्रमणता के कारण जो कोहरा बनेगा, प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है। इसको देखिए, यहाँ पे आपका तापीय व्युत्क्रमणता के कारण जो कोहरा बनता है उसकी दृश्यता क्या होती है, कम होती है, यानी कम दूरी तक दिखाई देता है। अभी इसके पहले हमने बताया कि आसानी होती है, आसानी नहीं होती, बल्कि चिंता का एक विषय है ये कि जो तापीय व्युत्क्रमणता की वजह से आपका कोहरा बनेगा वहाँ पे बहुत दूर तक आप नहीं देख सकते हैं। जैसे आपका तापीय व्युत्क्रमणता की वजह से कोहरा ज़्यादातर आपका बड़े-बड़े महानगरों में देखने को मिलता है। जैसे दिल्ली में आप जानते हैं कि हमेशा लगभग कोहरा छाया हुआ होता है, तो वो आपका तापीय व्युत्क्रमणता है, थर्मल इन्वर्जन की वजह से ही होता है बेसिकली। ठीक, चलिए नेक्स्ट आते हैं आपके टॉपिक पे, और ये आपका यहाँ पे है तापीय विसंगति के बारे में। तो यहाँ पे कह रहा है किसी निश्चित अक्षांश पर स्थित दो स्थानों के औसत तापमानों में अंतर को हम लोग क्या बोलेंगे, तापीय विसंगति बोलते हैं। जब दो स्थानों में औसत तापमानों का अंतर अधिक या कम हो जाता है एक के सापेक्ष, तो क्रमशः इसे धनात्मक और ऋणात्मक कहा जाता है। जैसे जिसका ज़्यादा होगा उसको धनात्मक, जिसका कम होगा उसको ऋणात्मक। गर्मियों में महाद्वीपों, महाद्वीपीय भागों में धनात्मक और महासागरीय भागों में ऋणात्मक विसंगति देखी जाती है। इसका उल्टा शीत ऋतु में होता है। गर्मी में महाद्वीप धनात्मक होगा और महासागर ऋणात्मक। शीत ऋतु में क्या होगा कि जो तापमान विसंगति होगी ये महाद्वीपों पे ऋणात्मक होगी और सागरों में धनात्मक, क्योंकि सागर जो है, जल जो है जल्दी गर्म नहीं होता, यानी लेट गर्म होता है, लेट ठंडा होता है। ठीक है, आगे देखिए रुद्धोष्ण ताप परिवर्तन, ये भी पूछा जाता है कि जब कोई बाहर से न उष्मा ले और न अंदर से उष्मा दे, ठीक है, अचानक परिवर्तन होता है। तो रुद्धोष्म ताप परिवर्तन क्या होता है, अचानक होता है। जैसे टायर्स का फटना, जो आप बाइक चलाते हैं या साइकिल चलाते हैं तो उसमें अचानक जो आपका साइकिल टा, टायर से भ्रष्ट हो जाता है तो वो किस परिवर्तन के द्वारा होता है, एडियाबेटिक प्रोसेस होता है, इसे एडियाबेटिक कहते हैं, ठीक है। एनाबेटिक और कैटाबेटिक कौन है ये आपने जान लिया है। अब ये एडियाबेटिक प्रोसेस है, इसमें क्या होता है कि अचानक परिवर्तन होता है, ना तो बाहर से अंदर उष्मा जाएगी ना अंदर से बाहर आएगी। इससे क्या होगा, वो कंट्रोल यानी बैलेंस नहीं करेगा और जो है यहाँ पे आपका टायर जो फट जाते हैं। तो आयतन में परिवर्तन के कारण जो है यहाँ पे ताप बदल जाता है। तो वायु के गर्म होकर ऊपर उठने के कारण क्या होगा, वायुमंडलीय दाब में कमी से उसके आयतन में क्या होगा, प्रसार होता है और इस प्रकार वह क्या होगी, ठंडी होती जाती है। और ये जो दर होता है ये आपका एक किलोमीटर पे यानी एक हज़ार मीटर पे टेन डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न आपका यहाँ से पूछा जाएगा कि जो एनाबेटिक है, रुद्धोष्म ताप दर है, वो आपका टेन डिग्री प्रति एक किलोमीटर है। जो नॉर्मल लैप्स रेट है वो आपका कितना है, सिक्स पॉइंट फाइव है प्रति किलोमीटर है, ठीक है। और जो आपका इसमें देखिए आपका शुष्क रुद्धोष्म और आर्द्र रुद्धोष्म दो तरह के प्रोसेस काम करते हैं। जब वायु नीचे उतरती है तो क्या होता है, वायु दाब में वृद्धि के कारण आयतन में प्रसार नहीं होता है और ताप में वृद्धि हो जाती है। जबकि क्या होगा, आरोही और अवरोही वायु में उष्मा में जो परिवर्तन क्या होता है, नहीं होता है, ठीक। तो ये आपका यहाँ से क्लियर हो गया होगा। आगे देखिए, जो हमने कहा था कि आपसे कि रुद्धोष्म परिवर्तन के प्रकार जो है दो होते हैं, एक आपका शुष्क रुद्धोष्म होता है, एक आपका आर्द्र रुद्धोष्म होता है। तो जो शुष्क रुद्धोष्म है, अभी देखिए आपका जो हरियाणा टेट अगर आप लोगों ने दिया होगा वहाँ पे पूछा गया था, यूजीसी में भी पूछा गया प्रश्न है मैच कराने वाले में। तो शुष्क रुद्धोष्म जो है ये ताप परिवर्तन जो है क्या होता है, शुष्क वायु राशि का ऊपर उठना या नीचे उतरना होता है। दस डिग्री सेंटीग्रेड क्या होती है प्रति एक हज़ार मीटर पे, या five point five degree Fahrenheit एक किलोमीटर पे, ठीक है। और आर्द्र रुद्धोष्म देखिए ये सब पहले ही आप लोगों को प्रोवाइड कराया है मैंने, ऐसा नहीं कि अभी लिख के आपको दे रहे हैं, ये पहले ही कराया गया। ये आपका क्या है, ड्राई एडियाबेटिक प्रोसेस है, इसको ध्यान रखिएगा। और यही सेम बना के अभी हरियाणा वालों के लिए दिया था, ठीक है, कि five degree five point five degree Fahrenheit में दिया था। तो ये ध्यान रखिएगा, जहाँ पे सेंटीग्रेड होता है और फारेनहाइट होता है उसको चेंज करने के लिए होता है C by five F minus बत्तीस बाई नाइन, ठीक है, ये फार्मूला था सी क्या सेंटीग्रेड, एफ क्या फ़ारेनहाइट, इसकी जगह एक का मान पुटअप करिए और यहाँ से आप सेंटीग्रेड या फ़ारेनहाइट में निकाल लीजिए। ठीक है, आर्द्र और दोष में जो ताप परिवर्तन होता है इसमें क्या होता है कि वायुमंडल में ऊपर उठते संतृप्त वायु जिस दर से क्या होती है ठंडी होती है उसे आपका वेट एडियाबेटिक प्रोसेस कहते हैं। और ये आपका सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड प्रति एक हज़ार मीटर पे होती है। तो ध्यान रखिएगा जो वेट है ये आपका सिक्स पॉइंट फाइव है, सिक्स पॉइंट सिक्स है, और जो आपका ड्राई है वो क्या है फाइव पॉइंट फाइव है। ये क्या है फ़ारेनहाइट में है, ये आपका फ़ारेनहाइट में, ये डिग्री सेंटीग्रेड है। तो जो आपका ये हो जाएगा ये आपका टेन डिग्री सेंटीग्रेड हो, दस और छः। ठीक है, उच्च तापमान वाले औद्योगिक नगरों और महानगरों में इसीलिए ऊष्माद्वीप की संज्ञा इसको दी जाती है। चलिए तापमान की बात करें, किसी स्थान पर मानक अवस्था में मापी गई भूतल से लगभग एक किलो एक मीटर ऊंची वायु की गर्मी को उस स्थान का तापमान कहते हैं। परिभाषा देखिए, इंटरव्यू वगैरह के लिए इंपॉर्टेंट है। UGC NET में तो परिभाषा इसकी नहीं पूछेगी, लेकिन यहाँ से आप देख सकते हैं। अब देखिए जो UGC NET या जेआरएफ में या असिस्टेंट प्रोफेसर में आपसे पूछा जाने वाला है। तो अभी तक अभी हमने आपको बताया था तापमान व्युत्क्रमणता के प्रकार जो तीन टाइप में बेसिकली आपसे दिया गया था। अभी देखिए यहाँ पे क्या कर रखा है, तापमान वितरण व्युत्क्रमणता के जो अन्य रूपों में कि भूपृष्ठीय तापमान व्युत्क्रमणता, ये आपका तीनों जो टाइप थे उसी में आ गया था। तापी प्रतिलोमन में एक आपका अभिवहनी था, एक आपका यांत्रिक था, एक आपका तापी प्रतिलोमन था। ठीक है, या धरातलीय या पृष्ठीय, तो पृष्ठीय ताप व्युत्क्रमणता है, अभिवहन है, उच्च पृष्ठीय ताप व्युत्क्रमणता और वायु प्रवाह तापमान व्युत्क्रमणता, ये एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग है। ठीक है, आगे इनके भी तीन टाइप है, एक आपका वाताग्री, घाटी और धरातली हो गया। ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, जो प्रवणता के प्रकार है, कई बार डायरेक्ट हूबहू यही पूछ लेता है। अब देखिए तापमान में हम लोगों ने जो बात करी, परिभाषा आपने देख लिया। ठीक है, अब तापमान का जो ट्रांसफर होता है बेसिकली आप तीन रूप जानते हैं, परिचालन, इसको शुरुआत में ही हमने बता दिया, विकिरण और संवहन। फिगर देख लीजिए, यहाँ पे हमने इसीलिए ऐड कर रखा है। ठीक है, ये आपका विकिरण है, ये आपका चालन है, ये संवहन है, एक और है आपका क्या, अभिवहन है। तो क्षैतिज रूप में जो ऊष्मा स्थानांतरण होता है वो आपका अभिवहन या एडवेक्शन होता है। ठीक, ये तीन टाइप है, इसको आप ध्यान रखिएगा। शुरुआत में ही हमने करा दिया है, तो उसको दोबारा से आप वीडियो देख लीजिएगा और जियोमार्फोलॉजी वाला देखना मत भूलिएगा। तापमान के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए एक और दिया है कि सौरिक विद्युत चुंबकीय विकिरण में चार तरह के स्पेक्ट्रम आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, सूर्यातप का। तो इसमें देखिए शॉर्ट वेव यानी कि जो छोटी तरंगे हैं उसका ये क्रम है। तो फर्स्ट में आपका वाई रेज है, एक्स रेज, अल्ट्रावायलेट है, ठीक है, एक्स वाई रेज हो गई। और यहाँ पे सेकंड में जो आपका है बिग ब्योर है, विजुअल से लेके ये आपका अनविजुअल तक। उसके बाद तीसरी जो शॉर्ट वेव्स में आती हैं ये इंफ्रारेड है, पचास परसेंट के आसपास सूर्यातप ये ऑब्जर्व करती हैं, और ये फोर्टी वन परसेंट, ये आपका नाइन परसेंट। इधर देखिए ये सूर्यातप ऑब्जर्व का दिया है परसेंटेज। चौथा है जो लॉन्ग वेव यानी कि जो बड़ी तरंगे होती हैं जिसमें आपका रडार है, रेडियो वेव्स है, ठीक। आगे देखिए यहाँ पे आप ये डायरेक्ट पूछ सकता है, ये आप थोड़ा सा ध्यान देते हुए चलिएगा। तापमान को प्रभावित करने वाले कारक में अक्षांश है, धरातल से ऊंचाई, स्थल एवं जल का प्रभाव, सागर से दूरी, समुद्री धाराएं, हवाएं, ढाल का स्वभाव और धरातल की बनावट, ये आपका जो है किसी स्थान के तापमान को प्रभावित करेंगी। कारण क्या है, जो आपका जीरो डिग्री पे स्थित प्लेस है वहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा मिलेगा तो अक्षांश हो गया। ध्रुवों पर जो होंगे कम मिलेगा। सागर तल से ऊंचाई, जो सागर तल से अधिक ऊंचाई होगी उस पर टेम्परेचर अलग, जो सागर तल से कम ऊंचाई होगी उस पर टेम्परेचर अलग प्राप्त होगा। स्थल और जल का प्रभाव भी जो है तापमान के वितरण को प्रभावित करता है। तो तापमान के वितरण दो टाइप के होते हैं, प्रभावित वाले हो गए, इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है दो टाइप का हो गया, एक क्षैतिज और एक लंबवत होता है, ठीक है। अब यहाँ पे प्रादेशिक और लंबवत या क्षैतिज दो तरह से हो गया। रुद्धोष्ण ताप परिवर्तन आपने देख लिया, तापांतर दैनिक वार्षिक समविसंगति तापक्रम, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे तापमान का जो वितरण है वो प्रादेशिक वितरण की विषुवत रेखीय जो आपका है ये जीरो से लेके फाइव डिग्री, अंत जो I T C Z है ये पाँच से लेके बारह डिग्री, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में बारह से लेके पच्चीस डिग्री, उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पच्चीस से लेके पैंतालीस और शीतोष्ण में पैंतालीस डिग्री। ये अक्षांशों का जो वितरण है उसकी बात कर रहा है कि इतने के आसपास, ठीक है। टुंड्रा और ये आपका टुंड्रा और ध्रुवीय या पोलर हो गए। चलिए यहाँ पे आपका सूर्यातप और तापमान को एक बार फिर से डिफाइन करा है कि सूर्य का जो बाहरी वातावरण है इसका तापमान कितना, सिक्स सिक्स थाउजेंड, छः हज़ार के आसपास है, ठीक। विकिरण से विकिरण तरंगे लघु तरंगे होते हैं, सूर्यातप इसे कहते हैं। सूर्यातप और तापमान में अंतर समझ लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। सूर्य से पृथ्वी को प्राप्त होने वाली ऊष्मा क्या हो गई, सूर्यातप हो गई। तापमान क्या होता है, तापमान उष्णता की माप होती है और कोई वस्तु गर्म या कितना ठंडा है ये उसको आप छूने से, अनुभव करने से पता पाएंगे। सूर्यातप की माप कैलोरी में करी जाती है, जबकि जो तापमान है इसका जो है डिग्री सेंटीग्रेड, फारेनहाइट या र्यूमर पैमाने में है। सूर्यातप जो उष्मा सूर्य धारण करता था यानी करता है, या जब कोई उष्मा धारण करती है तो वो क्या होती है, गर्म हो जाती है और यही आपका सूर्यातप होता है। सूर्यातप के प्रभाव से ही क्या होता है, तापमान उत्पन्न होता है, अर्थात सूर्यातप और तापमान दोनों एक दूसरे के कारण प्रभाव के रूप में संबंधित हैं। उष्मा का संचरण जो है उष्मा मात्राओं में अंतर होने से नहीं होता सूर्यातप में, जबकि तापमान में क्या होता है, उष्मा का जो संचरण है वो एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में जो तापमान का अंतर होता है उसकी वजह से उष्मा का संचरण यहाँ पे होता है। जबकि सूर्यातप में देखिए प्रभावित करने वाले कारक में क्या क्या है, पृथ्वी का अपने अक्ष पे झुकाव, सूर्य की किरणों का जो कोण है नति कोण, दिन की अवधि, वायुमंडल की पारदर्शिता, स्थल का विन्यास और कलंकों की संख्या, ये सभी निर्भर करती है। जबकि तापमान वितरण के लिए अक्षांशीय वितरण, ऊंचाई, जल और स्थल का प्रभाव, समुद्री धाराएँ, प्रचलित पवनें, इनकी विषमता तापमान में जो प्रभावित करने वाले कारकों में से आपका ये भी एक है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए। नेक्स्ट है पृथ्वी का अक्ष पर झुकाव, पृथ्वी का अक्ष पर घूमना। तो पृथ्वी के चारों ओर क्या है, परिक्रमा, यानी परिक्रमण की कक्षा से लगभग साढ़े छाछठ डिग्री क्या है, ये कोण बना है जो विभिन्न अक्षांशों पर प्राप्त होने वाले सूर्यताप को प्रभावित करता है। नति कोण है, पृथ्वी से सूर्य की दूरी हो गई, ठीक है, और वायुमंडल की पारदर्शिता, ये सारा कुछ बताया जा चुका है। अब यहाँ पे देखिए जो नेक्स्ट यहाँ पे मेंशन है तापमान विषमता के कारण, तो विश्व का सबसे गर्म स्थान आपका लीबिया का अल अजीजिया है, सर्वाधिक ठंडा वोस्टॉक का है, और अधिकतम औसत तापमान जो इथियोपिया में, ठीक है, डुलोक के पास है। न्यूनतम जो औसत तापमान ये पोल ऑफ कोल्ड के पास है, और दिन के उच्चतम एवं निम्नतम तापांतर को दैनिक तापांतर और महीने के उच्चतम निम्नतम को दैनिक तापांतर नहीं बल्कि मासिक तापांतर कहा जाता है। अक्षांशीय वितरण देखिए कहाँ पे कितना, जीरो डिग्री पे सौ परसेंट है आपका, ठीक है, तीस पे आपका अट्ठासी परसेंट है, पैंतालीस पे आपका पचहत्तर है और नब्बे डिग्री पे आपका फोर्टी टू परसेंट है लगभग, ठीक है। अक्षांशीय वितरण में आपका उष्णकटिबंधीय पेटियाँ जो है एक ये हो जाती हैं, शीतोष्ण पे आपका दो है, शीत कटिबंध में दो पेटियाँ, ठीक है। ऊंचाई बढ़ने के साथ क्या होता है, ताप में गिरावट होता है, एक सौ पैंसठ पे वन डिग्री होता है, एक किलोमीटर में सिक्स पॉइंट फाइव होता है। किलिमंजारो की बात करें हम लोग तो ये बर्फ से आच्छादित है, और इसी प्रकार जो है ग्वानझाऊ, कोलकाता, देखिए एक पॉइंट है ये, ग्वानझाऊ और कोलकाता दोनों एक ही अक्षांश पे हैं, लेकिन तापांतर में क्या अंतर पाया जाता है, क्यों? क्योंकि इनका मीन सी लेवल से जो डिस्टेंस हाइट है वो अलग-अलग पाई जाती है।
स्थल का प्रभाव, समुद्री धाराएँ, प्रचलित पवनें, ठीक है, ये सभी क्या करती हैं, उसको प्रभावित। अब देखिए वायुमंडल का गर्म और ठंडा होना, तो सूर्यातप जो है पृथ्वी को प्राप्त करने, यहाँ पे दिया है कि जो सूर्यातप पृथ्वी को प्राप्त करने से होता है वह लघु तरंग दैर्ध्य के रूप में होता है। और पृथ्वी द्वारा क्या होता है कि जब उत्सर्जित किया जाता है तो दीर्घ पार्थिव विकिरण के रूप में होता है। यही विकिरण क्या वायुमंडल को गर्म करता है। ध्यान दीजिएगा, जो वायुमंडल गर्म होता है किससे होता है, धरातल से जो आपका पार्थिव विकिरण निकलेगा ऊपर, उसकी वजह से आपका वायुमंडल गर्म होगा। और ये जो आपका किन तत्वों पर आधारित होता है, तो चालन है, विकिरण है, संवहन है और अभिवहन है, ठीक है, वही जो आपका ऊष्मा स्थानांतरण। तो विकिरण में बिना माध्यम के होता है। ये देखिए आपका कन्वेक्शन वाला ठंडी वायु गर्म वायु की स्थान लेती है। एडवेक्शन में क्या होता है, ऊष्मा का क्षैतिज स्थानांतरण वाली प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलेंगे, अभिवहन कहते हैं, ठीक है। दैनिक तापांतर की हम लोग बात करें तो यहाँ पे देखिए आपका दिया गया है कि भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर दैनिक तापांतर बढ़ता है। दिन के उच्चतम और रात के निम्नतम को दैनिक तापांतर, यानी एक दिन वाला जो टेम्परेचर है, ठीक है। सर्वाधिक ताप दिन के समय जो है दो से लेकर चार बजे होता है, ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि सूर्यातप को पृथ्वी द्वारा पार्थिव ऊर्जा में बदलने में क्या होता है, समय लगता है। इसकी विशेषताएँ क्या होती है दैनिक तापांतर की, कि समुद्र के किनारे दैनिक तापांतर कम होता है, मैदानी भागों की अपेक्षा पहाड़ी भागों में जो तापांतर क्या होता है ज़्यादा पाया जाता है। ध्यान रखिएगा, मैदान की अपेक्षा पहाड़ी में तापांतर ज़्यादा पाया जाएगा। क्यों? क्योंकि पहाड़ियों में जैसे दिन में मान लीजिए ज़्यादा टेम्परेचर हो गया तो रात में और ठंडा हो जाता है, तो जो तापांतर क्या हो गया, गर्म और ठंडे में मैक्सिमम और मिनिमम में निकाला जाता है। गर्म शुष्क मरुस्थल व बर्फ से ढके स्थानों का जो तापांतर ये भी अधिक होता है। यदि आकाश में बादल है तो क्या होगा, तापांतर जो है आपका कम हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम मिनिमम वहाँ पे कम हो जाता है। वार्षिक तापांतर की बात करें तो एक वर्ष के अधिकतम और न्यूनतम तापांतर को हम लोग क्या बोलते हैं, वार्षिक तापांतर कहते हैं। और ऋतु परिवर्तन यहाँ पे देखिए आपका जो है कि पृथ्वी का अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुके होने पर, जिससे क्या होता है, सीधी रेखा में छः माह उत्तरी गोलार्ध में और छः माह जो है दक्षिणी गोलार्ध में ये चमकती है। विशेषताओं की बात करें वार्षिक तापांतर की, तो भूमध्य रेखा पर तापमान जो है वर्ष भर एक सा रहता है, इसलिए जो यहाँ पे वार्षिक तापांतर क्या होता है, कम पाया जाता है। इसी प्रकार समुद्र तटीय क्षेत्रों में भी होता है। उत्तरी गोलार्ध की बात करें कि तापांतर अधिक, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में तापांतर कम पाया जाता है। क्या कारण है? क्योंकि उत्तरी गोलार्ध में स्थल ज़्यादा है और दक्षिणी गोलार्ध में जल अधिक है। इसकी वजह से क्या होता है कि उत्तरी गोलार्ध में तापमान ज़्यादा हो जाता है, दक्षिणी में जो है कम पाया जाता है। ठीक, अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका ऊष्मा बजट। ऊष्मा बजट में क्या होता है कि जो भाग परावर्तित होकर वापस चला जाता है वही एल्बिडो होता है। एल्बिडो हमने पहले ही बात कर लिया। पृथ्वी का पैंतीस होता है, सबसे ज़्यादा आपका बर्फ का होगा, ठीक है। और यहाँ पे दिया गया है कि जो उष्मा बजट है 65 परसेंट ये अवशोषित हो जाए, जिसमें क्या होता है चौदह परसेंट वायुमंडल लेता है, इक्यावन परसेंट जो है पृथ्वी के द्वारा अवशोषित करा जाता है। पुनः जो है अवशोषित जो है उसका 51 परसेंट पार्थिव विकिरण के रूप में वापस आ जाती हैं, जिसमें क्या होता है सत्रह इकाई सीधे क्या है अंतरिक्ष में लौट जाता है यूनिट, और चौंतीस यूनिट क्या होता है कि वायुमंडल में पार्थिव विकिरण के रूप में, तापीय संवहन के रूप में, उष्मा विक्षोभ, वाष्पीकरण, संघनन की गुप्त उष्मा के रूप में क्या होती है ये अवशोषित कर ली जाती है। नेक्स्ट है वायुमंडल को सौर विकिरण से प्राप्त जो चौदह यूनिट है, इसके अलावा पार्थिव विकिरण से चौंतीस यूनिट जो प्राप्त होती है, तो ये क्या होगी टोटल अड़तालीस इकाई जो है क्या होती है वायुमंडल को सौर विकिरण प्राप्त होती है। ठीक है, ये पूछा जाता है। अंतरिक्ष में ये क्या करती है फिर वापस कर देती है, अर्थात पृथ्वी द्वारा जो लौटाई गई कुल विकिरण कितनी हो जाएगी सत्रह यूनिट हो जाएगी। ठीक है, और जो एब्जॉर्ब करेगी वो अड़तालीस हो गई, टोटल सिक्सटी फाइव इकाइयाँ जो है ये क्या करती हैं वापस करी जाती हैं किसको वायुमंडल में। ठीक, अब यहाँ पे देखिए सूर्य द्वारा क्या करा गया सौ यूनिट जो है भेजा गया, पैंतीस जो है क्या किया गया रिफ्लेक्ट कर दिया गया, पैंसठ लिया गया जिसमें पृथ्वी अवशोषित करती वायुमंडल दोनों। ठीक है, दोनों मिला के बात चल रही है यहाँ पे, जिसमें चौदह जो है कौन करता है वायुमंडल द्वारा अवशोषित करा जाता है, फिफ्टी वन परसेंट क्या है जो है ये पृथ्वी द्वारा अवशोषित करा जाता है। ठीक, और जो पृथ्वी द्वारा अवशोषित करा जाता है वो पार्थिव विकिरण के रूप में भेजा जाता है। यही समझिएगा यहाँ से जो सौ यूनिट आपकी आती है, ठीक ना, सौ यूनिट में पैंतीस कौन ले लिया, पैंतीस पहले ही रिफ्लेक्ट कर दिया गया, बचा पैंसठ, सिक्सटी फाइव। तो सिक्सटी फाइव में क्या हुआ कि चौदह जो है आपका वायुमंडल में जो गैसें हैं ये सब ले ली, और फिफ्टी वन जो कौन लिया ये आपका अर्थ सरफेस के द्वारा जो है ऑब्जर्व करा गया पार्थिव विकिरण के रूप में। अब यही फिफ्टी वन कह रहा है कि जो सत्रह है यूनिट फिफ्टी वन से ये सीधे डायरेक्ट अंतरिक्ष में भेज दी जाती है कि भैया अपना ले लो, और थर्टी फोर जो है ये क्या करा जाता है वायुमंडल में वाष्पन और संघनन के रूप में चला जाता है। ठीक, तो ये कितने हो गए इक्यावन हो गए, वो उष्मा संतुलन हो गया कि नहीं। अब जो वायुमंडल में चौदह लिया गया था वायुमंडल के द्वारा और चौंतीस जो है क्या किया गया अंतरिक्ष में वापस करा जाता है, तो ये हो गया कितना फोर्टी एट। कुल जो वापस करी गई एनर्जी हो गई अब यहाँ से कितनी हो गई जो कुल वापस करी गई वहाँ पे आपका सत्रह जो है डायरेक्ट वापस करी गई, ठीक, और यहाँ पे फोर्टी एट जो है वापस करी गई वायुमंडल द्वारा, तो टोटल कितने हो गए सिक्सटी फाइव हो गए। तो ये क्या हो गया उष्मा संतुलन हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए उष्मा संतुलन जो अक्षांशी यहाँ पे मेंशन करा गया है, ताप न्यूनता का जो क्षेत्र है, ताप आधिक्य क्षेत्र और ताप न्यून क्षेत्र।
तो जो टेम्परेचर मैक्सिमम ये आपका 30 से 30 के बीच टेम्परेचर यहाँ पे ज़्यादा पाया जाएगा तो ये ताप अधिक हो गया। 30 से 60 जो है तापमान कम हो जाएगा तो ये ताप न्यून वाले हो गए, नॉर्थ और साउथ दोनों पार्टों में, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से आपका एक बार मेंशन किया गया पृथ्वी का उष्मा बजट। तो पृथ्वी का औसत तापमान लगभग एक समान रहता है। हमारी पृथ्वी को सूर्य से निकलने वाली कुल उष्मा का केवल दो अरबवां भाग ही प्राप्त हो पाता है। हमारी पृथ्वी जितना प्राप्त होती है उसका वायुमंडल जो है आधा भाग वायुमंडल में कर देती है। अब देखिए यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है और जो पूछा गया आपसे असिस्टेंट प्रोफेसर में पूछा गया था कि जॉर्ज किम्बाल के अनुसार जो उष्मा बजट है वो बताइए। तो इसमें यदि सौ परसेंट उष्मा है तो इसका फोर्टी टू परसेंट जो है क्या होता है वायुमंडल द्वारा भेज दिया जाता है, परावर्तित करा जाता है। ग्यारह परसेंट जो है वाष्प द्वारा अवशोषित करा जाता है, चार परसेंट गैसों और धूल कणों द्वारा, और फिफ्टी सेवन परसेंट भाग क्या होता है ये नष्ट हो जाता है। तो पृथ्वी सौर विकिरण का केवल फोर्टी थ्री परसेंट भाग ही प्राप्त कर पाती है। किसने कहा? जॉर्ज किम्बरले या जॉर्ज किम्बाल। अब मूलर ने क्या बताया उष्मा बजट के बारे में? मूलर ने ये कहा कि भाई जो सौ परसेंट एनर्जी आपकी मिलती है इसमें फिफ्टी वन परसेंट पृथ्वी को मिल जाता है, फोर्टी नाइन परसेंट वायुमंडल तथा अंतरिक्ष में क्या होती है परावर्तित कर दी जाती है। तो इसमें जो पैंतीस इकाई क्या होगी अंतरिक्ष में गई, छः प्रकीर्णित हो गई, ट्वेंटी सेवन क्या होगी बादलों के द्वारा ली गई, और टू परसेंट जो है ये पृथ्वी द्वारा। ठीक है, मूलर का जो हो गया वो हो गया एल्बिडो। तो एल्बिडो आप जान रहे हैं कि किसी तल के द्वारा जो परावर्तित विकिरण होता है एल्बिडो होता है। और प्रमुख तलों के द्वारा देखिए पृथ्वी का जो औसत है ये पैंतीस है, सर्वाधिक बर्फ का होता है आपके सामने मेंशन है। बादल का जो है ये पचास से नब्बे के आसपास है। मूली या घास का जो खेत हो जाएगा सब्जी वाला सत्तर से नब्बे है। ठीक है, स्टेटस जो क्लाउड है साठ से चौरासी है, जीरो स्टेटस का चौवालीस से पचास है। जो पुरानी बर्फ होती है वो तीस से चालीस है, जो नई बर्फ है उसका नब्बे तक है। शुष्क जो रेत है उसका जो है आपका पच्चीस से तीस के आसपास है। कंक्रीट का जो एल्बिडो है सत्रह से सत्ताईस है। सवाना घास का जो मैदान है बीस से तीस है। शुष्क जो मैदान होते हैं पच्चीस से तीस है। और जो आपका आर्द्र मैदान है ये पंद्रह से बीस है। ठीक है, जल में देखिए यहाँ पे जो आपका एल्बिडो है अक्षांशों के अनुसार जीरो डिग्री पे नाइन्टी नाइन है, टेन डिग्री पे थर्टी फाइव है, तीस डिग्री पे सिक्स है, फिफ्टी डिग्री पे ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव है, फोर्टी डिग्री पे आपका टू परसेंट है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा जो रिफ्लेक्शन यहाँ पे आपका देखना को मिल रहा है एल्बिडो का। घास के मैदान में देखिए दस से बीस है, हरी फसल के लिए तीन से पंद्रह है। जो पतझड़ वाले वन हैं, ठीक है, ये दस से बीस है। और कोणधारी वनों का एल्बिडो पंद्रह पाँच से पंद्रह है और ये एग्जाम में पूछा गया है भैया। ठीक, तो ये टोटल आपके हो गए climatology वाले सेक्शन से। कुछ आपको जो एक्स्ट्रा यहाँ पे पढ़ने हैं वो आप देखिए जलवायु वर्गीकरण पढ़ लीजिएगा एक बार, आपके लिए ये है।
जलवायु वर्गीकरण यहाँ पे मैं ऐड नहीं कर पाया, जिसमें आपको कौन कौन सा पढ़ लेना है। जलवायु वर्गीकरण में आपको क्या पढ़ना है, कोपेन को पढ़ना है, ये वीडियो यहाँ पे मिल जाएगा। थार्थवेट को पढ़ लीजिए और आपका चक्रवात पढ़ लीजिए। चक्रवात भी देखिए यहाँ पे ऐड नहीं हो पाया है, चक्रवात पढ़ लीजिए, नहीं तो मैं कोशिश करता हूँ आपको चक्रवात यहाँ करा देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे आ जाइए, थोड़ा सा चक्रवात के बारे में भी जान लीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम में तो पूछा जाता है, कई बार पूछा गया है। चलिए उसको हम लोग कोशिश कर रहे हैं चक्रवात का जो एक दूसरा वीडियो आपको बना देंगे, उसमें आप देख लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि ये वीडियो लगभग दो घंटे का हो चुका है। तो यहाँ पे इतना ही, और उम्मीद है ये आपको अच्छा लगा होगा। और यहाँ पे जो आपका बचा हुआ है, हाँ अभी मैं भूल ही जा रहा था, आपका जो थ्योरीज है इसको आप ज़रूर देख लीजिए, जो सिद्धांत है। देखिए यहाँ पे है कि जलवायु विज्ञान के जो सिद्धांत हो गए, जिसमें आपका देखिए ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत किसका है, ये बर्कनीज का है, 1918 में दिया। तरंग सिद्धांत के नाम से बर्डोन का सिद्धांत भी इसे कहा जाता है। ये देखिए शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के सिद्धांत है, जिसमें जो है ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत में जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है उसकी छह अवस्थाएँ बताई गई। किसने बताया, ये बर्कनीज ने बताया। गतिक संतुलन जो सिद्धांत है या डायनेमिक थ्योरी, ये नेपियर शाह और लैम्पर्ट की है। ठीक है, ये भी आपका किससे रिलेट करती है, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात से। मानसून की जो उत्पत्ति है उससे संबंधित जो सिद्धांत है तापी संकल्पना हैले की है। ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। गतिज संकल्प, अब देखिए डायनेमिक थ्योरी दो हो गई, एक आपका लैम्पर्ट और शाह की हो गई जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात से है, एक डायनेमिक थ्योरी जो आपका मानसून की उत्पत्ति से हो गई जो फ्लोन की है। कोटेश्वरम की जो है पूर्वी जेट स्ट्रीम थ्योरी है। और वायुमंडलीय परिसंचरण जो सिद्धांत है सिंगल सेल सर्कुलेशन मॉडल जो है ये हेडली का है। और जो ट्राई सेल त्रि, त्रिकोशिकीय सेल सर्कुलेशन मॉडल किसका है, ये पॉलमेन का है। ठीक है, वर्षण से संबंधित जो सिद्धांत है हिमकण सिद्धांत, आइसबर्ग का सिद्धांत जो है ये बर्गरान का है। जो फ्यूजन थ्योरी है संलयन सिद्धांत बोबेन का है। समेहक संगठन या समुच्चयन सिद्धांत जो ये मुइर का है।
ठीक, बादलों के वर्गीकरण के बारे में हार्वर्ड ल्यूक ने दिया, नामकरण भी ल्यूक ने करा। ठीक है, ट्रोपोस्फियर स्ट्रेटोस्फियर को का नामकरण जो है डी बोर्ड टीजरेंस ने किया था। फ्रंटोजेनेसिस बर्गरान ने बताया था वर्ड। मेघ स्थिरता सिद्धांत बर्गरान का है, फंडिसेन का है। हीदर ग्राफ और क्लाइमोग्राफ के जो प्रणेता है टीलर है। ग्रीन हाउस प्रभाव के बारे में अर्थेनियन ने इसे नामांकित किया था। विश्व जलवायु मानचित्रावली सबसे पहले अल-बलाकी ने बनाया और चौदह जलवायु प्रदेशों में जो है अल मकदसी ने बांटा था। पीटरसन ने क्या करा कि वर्षा वितरण के आधार पर पृथ्वी को पंद्रह पेटियों में और वाताग्र को कितने चार भागों में बताया था। तो वाताग्र का पूछे कि किसने करा है, तो आप बताएंगे किसने करा है, पीटरसन ने करा है। ठीक है, तो यहाँ पे इतना ही। Thanks for watching.